Hello everyone and welcome back to Competition Community. आप सभी का Competition Community के यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आप लोग देख रहे हैं SSC CGL and CHSL का यूट्यूब कोर्स। और जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं, आज मैं इस वीडियो में एक नया टॉपिक स्टार्ट करने वाला हूं, जैसे कि simple interest, यानी कि कम, जिसको हम साधारण ब्याज कहते हैं हिंदी में। ब्याज के दो प्रकार हैं, एसआई और सीआई, दोनों आपको कवर कराया जाएगा, लेकिन इस वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं एसआई। एक सवाल आपका फिक्स्ड है interest में से आउट ऑफ 25, तो कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट हो जाता है। और अगर आपको simple interest का क्वेश्चन सॉल्व करना ही हो उस एक सवाल में जो आपके एग्जाम में आ रहा है, तो इस वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि इस वीडियो को देखने से वो सवाल आपसे डेफिनेटली बनेगा। ठीक है, चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें, क्योंकि यहां पर आपको जो नोटिफिकेशंस मिलता है वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है और वो आपको टाइमली मिले, इसके लिए आप यहां पर चैनल को बेल आइकन दबाकर सब्सक्राइब करना ना भूलें। और यही नहीं, अगर आपने सब्सक्राइब कर भी लिया है, आपको नोटिफिकेशन नहीं मिल रहा है, तो भी आप इस चीज का ध्यान रखिए कि दोपहर के 12 बजे, शाम के 5 बजे आपको दो वीडियोस डेली बेसिस पे प्रोवाइड हो रहा है फ्रॉम मंडे टू फ्राइडे, जिसमें से अगर मैं आपकी बात करूं 12 बजे वाले शिफ्ट की, यानी कि सुबह वाले शिफ्ट की, तो उसमें आपको रीजनिंग और maths में से दो लेक्चर्स प्रोवाइड होते हैं किसी में एक सब्जेक्ट का। शाम को यानी कि इवनिंग वाले शिफ्ट में आपको इंग्लिश और जीएस का एक लेक्चर प्रोवाइड हो रहा है। ठीक है, तो कहीं ना कहीं आपका cgl, cgl का कंप्लीट प्रिपरेशन हो रहा है reasoning, English, maths and GS का। चलिए, इन्हीं कुछ बातों के साथ आज का इस वीडियो लेसन को मैं स्टार्ट करता हूं। इस लेक्चर का अगर पीडीएफ चाहते हैं तो वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Competition Community के यूट्यूब मतलब कि जो लिंक है Competition Community का वेबसाइट है, वहां पे आपको ये प्रोवाइड हो जाएगा। चलिए अब स्टार्ट करते हैं। देखिए, साधारण ब्याज की बात यदि मैं करूं तो पांच चीजें हैं, principal, rate, time, interest and amount. यानी प्रिंसिपल को हम क्या कहते हैं, हिंदी में कहते हैं मूलधन, मूलधन, ठीक। रेट का मतलब है ब्याज की दर, रेट का मतलब क्या है तो ब्याज की दर। टाइम की बात करूं तो समय, interest का मतलब क्या है तो ब्याज, ठीक है, और अमाउंट का मतलब क्या है तो मिश्रधन है, मिश्रधन। क्लियर? ये पांच चीजें हैं जिसके ऊपर आपका simple interest का क्वेश्चन जो है वो घूमता रहता है इन पांच चीजों के इर्द गिर्द। चलिए, अब यहां पर मैं आपको simple interest से स्टार्ट करने के पहले कुछ कॉन्सेप्ट बताना चाहता हूं कि देखिए, अमाउंट जो, जो क्वेश्चन होता है उसमें कई बार कंफ्यूजन ये होता है कि जो अमाउंट दिया हुआ है उसमें उसको हम कैसे आइडेंटिफाई करें, क्योंकि अगर आप आइडेंटिफाई ही कर लें कि प्रिंसिपल दिया है कि interest दिया है कि अमाउंट दिया है, तो आपका आधा क्वेश्चन वहीं सॉल्व हो जाता है। आपको पहले तो आइडेंटिफाई करना होगा कि जो डेटा दिया हुआ है वो क्या डेटा है, ठीक। तो देखिए, अगर आपको ऐसा बोल रहा है कि कोई सम ऑफ मनी है, यानी कोई धन है जिस पर ब्याज लगेगा, तो ब्याज किस पर लगता है? तो हमेशा ये वाले धन पर लगता है, यानी मूलधन पर लगता है, ठीक है। और अगर आपको ऐसा कोई लैंग्वेज दिया हुआ है कि ये धन इतना बन जाता है या इतना हो जाता है, a sum amounts to this much बोल रहा है, यानी कि बाद में इतना हो गया धन, तो वो अमाउंट यानी कि मिश्र धन की बात कर रहा है। साथ ही साथ अगर आपको ऐसा कोई लैंग्वेज मिला क्वेश्चन में कि इतने सम का ब्याज मिला, यानी कि the sum of this much was got as an amount of interest, तब ये किसकी बात कर रहा है? तब ये इस अमाउंट की बात कर रहा है जो कि आपका interest है। तो सबसे पहली बात, सम जो है यानी कि अमाउंट, यानी कि जो पैसे लग रहे हैं वो तीन जगह से लग सकता है। एक आपका ये प्रिंसिपल वाला हो सकता है, एक आपका interest वाला हो सकता है, एक आपका अमाउंट वाला। तो सबसे पहले तो आपको आइडेंटिफाई करना आना चाहिए, ठीक। आइडेंटिफाई कर लिए तो आपको यह समझना है कि ब्याज दो प्रकार के होते हैं, एक होता है साधारण ब्याज, दूसरा होता है चक्रवृद्धि ब्याज। इस वीडियो में मैं साधारण ब्याज कवर करने वाला हूं, तो आपको यह समझना है कि जो रेट होता है, रेट, इसका डेफिनेशन आपको समझना है। आर का मतलब क्या है, जो मैंने यहां पर लिखा ये क्या है, रेट ऑफ interest है। रेट ऑफ interest यानी कि रेट ऑफ interest को शॉर्ट फॉर्म में इस तरीके से लिख सकते हैं, रेट ऑफ interest. हिंदी वाले क्या लिखेंगे, तो ब्याज की दर। क्या लिखेंगे, ब्याज की दर, ठीक है, ब्याज की दर। अब पूरा का पूरा जो डेफिनेशन इसका है वहीं से आपका simple interest पूरा बन जाता है। तो रेट ऑफ interest का डेफिनेशन क्या है साधारण ब्याज के टर्म्स में? साधारण ब्याज के टर्म्स में है कि सालाना यानी एक साल में आपने जितना मूलधन का प्रतिशत ब्याज के रूप में दिया उसी को हम क्या कहते हैं, उसी को हम कहते हैं ब्याज की दर। लिख लेंगे, यानी कि जितना प्रतिशत हम ब्याज दे रहे हैं, मूलधन का जितना प्रतिशत सालाना हम ब्याज दे रहे हैं उसी को हम क्या कहते हैं, ब्याज की दर, ठीक है। यानी कि द परसेंटेज ऑफ interest, यानी कि परसेंटेज ऑफ द प्रिंसिपल, जितना परसेंटेज प्रिंसिपल का हर साल हम ब्याज दे रहे हैं उसी को हम क्या कहते हैं, ये कहते हैं हम रेट ऑफ interest. तो यहां से मैंने एक बात कही, वो है PCPA. PCPA PCPA का मतलब क्या है, प्रतिशत प्रतिशत प्रतिवर्ष, ठीक है, प्रतिशत प्रतिवर्ष, प्रतिवर्ष, यानी कि परसेंटेज। PCPA का मतलब आप कंफ्यूज नहीं होना, यहां पे इसका मतलब क्या है, पीसी का मतलब परसेंटेज और पर एनम, पीए का मतलब per annum, per annum, annum का मतलब क्या होता है, साल। मतलब कि एक साल में आपने मूलधन का जितना प्रतिशत आपने ब्याज के रूप में दिया उसी को हम क्या कहते हैं, उसी को हम कहते हैं रेट ऑफ interest. क्लियर? तो देखिए यहां से बहुत सारी बातें आपको अब समझ में आने लगी होंगी। मैं यहां से अब आपको समझाने की कोशिश करता हूं कि इसका फॉर्मूला क्या है, क्योंकि देखिए यदि मैंने कहा कि आप रेट ऑफ interest आर प्रतिशत, रेट ऑफ interest ये रेट ऑफ परसेंटेज है ना, तो अगर आपसे मैं पूछूं कि एक साल में आपने कितना interest दिया, simple interest आपने दिया होगा, एक साल में जो interest दिया वो कितना हो जाएगा, प्रिंसिपल का आर प्रतिशत यानी आर बटा सौ, आर परसेंटेज का मतलब क्या होता है, आर बटा सौ होता है, ये सारी चीजें हमने देखा हुआ है। तो एक साल का interest इतना हुआ। अगर मैं आपसे पूछूं कि आपने बताइए अगर एक साल का interest इतना है तो दो साल का एसआई कितना हो जाएगा, दो वर्षों का एसआई अगर आपसे पूछूं, दो वर्ष का एसआई simple interest, तो कितना हो जाएगा, पी आर बटा सौ। ये तो कितने का है, ये तो एक साल का एसआई है, क्योंकि आप रेट क्या कह रहे हैं, रेट का मतलब है कि एक वर्ष में आपने मूलधन का यानी प्रिंसिपल का जितना परसेंटेज आपने दिया वही क्या है, वही कहीं ना कहीं आपका interest. लेकिन ये तो एक साल का है तो दो साल का कितना हो जाएगा, दो साल का दो हो जाएगा, यहां पे दो गुना। क्लियर। अगर मैं आपसे पूछूं कि तीन वर्षों का बताइए, तीन वर्ष का एसआई कितना है, तीन वर्ष का एसआई हो जाएगा प्रिंसिपल are बटा सौ, ये तो हो गया आपका पर ईयर का, यानी हर साल आपको इतना interest देना है, लेकिन तीन वर्ष की जब बात होगी तो ये हो जाएगा तीन, तीन साल का। क्लियर है, यहां तक बात समझ में आ गई। तो यहीं से आपका बनेगा फॉर्मूला simple interest का, यहीं से आपका फॉर्मूला बनेगा किसका, तो simple interest का। तो फॉर्मूला आप लोग लिख सकते हैं कि फॉर्मूला simple interest का क्या है, यहां से आप लोग लिख सकते हैं simple interest का फॉर्मूला है principal into rate into time बटा सौ, यानी साधारण ब्याज है मूलधन गुणे ब्याज की दर गुणे समय बटा सौ। ये हो गई भाई आपके ब्याज की दर। मूलधन क्या है, यानी जिस प्राइस को आपने उधार लिया या जो जिस प्राइस पर आपका जो पैसे लग रहे हैं वो आपका मूलधन यानी प्रिंसिपल कहलाता है। रेट मतलब ब्याज की दर है कि इतना अमाउंट हम यहां पर पैसे, यानी कि प्रतिवर्ष हम कितना प्रतिशत कमा रहे हैं वो आपकी ब्याज की दर होगी, बटा में सौ आता है। समय यहां पर जो है, टाइम जो है हमेशा किसमें लगेगा, तो इसको आपको ईयर्स में डालना है। इसको किसमें डालना है, ईयर्स में डालना है, यानी कि आपको हमेशा ये वर्षों में डालना है। इस चीज का आपको खास ध्यान रखना है कि ये वर्षों में रहेगा। क्यों वर्षों में रहेगा, क्योंकि भाई ब्याज की दर हमने डाला प्रतिशत में और परसेंटेज के आगे मैंने लिखा था पर एनम, यानी कि ये पर ईयर का है, तो इस पर एनम को टाइम का से काटना है तो ईयर में ही तो डालना होगा, क्योंकि अगर ये प्रतिवर्ष है तो उसको वर्षों में जब मल्टीप्लाई करोगे, इसीलिए जब ये प्रतिवर्ष है तो ये टाइम भी जो है वर्षों में होना चाहिए, तभी जाके आपका जो है प्रतिवर्ष और वर्ष कट पाएगा। क्लियर है, यहां तक बातें समझ में आ गई। चलिए इसके बाद मैं आगे बढ़ता हूं, एक इंपॉर्टेंट रिजल्ट और आपको लिखना है। हमेशा जो मिश्रधन होता है यानी अमाउंट जो होता है वो होता है मूलधन प्लस ब्याज। मूलधन में भी जब ब्याज जोड़ोगे, जोड़ोगे तो क्या आएगा, मिश्रधन आएगा, यानी कि प्रिंसिपल प्लस interest जो होता है ये किसके बराबर होता है, अमाउंट के बराबर होता है। इस बात को आपको नोट करके रखना है, ठीक है। चलिए अब देखिए यहां से कुछ इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स मैं आपको बताऊंगा। मैंने शुरुआती तौर पे आपको बताई कि पांच चीजें हैं, जिसमें से ये सारी चीजें मैंने आपको बता दिया कि simple interest का मतलब क्या है, मैंने आपको ये बता दिया कि अमाउंट का मतलब क्या है। तो इनसे कुछ छोटी-छोटी चीजें अब हम सीखना चालू करते हैं, ठीक। पहली बात आपको ये सारी चीजें तो मैंने बताया था रिजल्ट के तौर पे याद करने के लिए। तो अब देखिए यहां से आप कुछ चीजों को नोट डाउन करना चालू करेंगे। पांच चीजें, पांच बातें। प्रिंसिपल, ठीक है, पहला पॉइंट क्या है, प्रिंसिपल।
प्रिंसिपल है पहला, दूसरा है भाई रेट, तीसरा है टाइम, चौथा है interest यानी simple interest, और पांचवा है आपका अमाउंट। ये पांच चीजें हैं। और अमाउंट का मतलब क्या है, तो अमाउंट का मतलब है प्रिंसिपल प्लस interest. क्योंकि हम simple interest की बात कर रहे हैं तो अमाउंट हो जाएगा P plus SI, क्योंकि हम यहां पर simple interest की बातें कर रहे हैं। अब देखिए मैं यहां पर अलग-अलग नंबर्स के कैसे हम इस चीज को हैंडल करेंगे, ये सारी बातें मैं आपको बताने वाला हूं। सिंपल सी चीज है, अगर प्रिंसिपल जो है यानी कि रेट ऑफ interest जो है वो अगर ऐसा कोई वैल्यू है जो 100 को पूरी तरह से काट ले, जैसे रेट ऑफ interest शुरुआती तौर पे मैंने बताया था क्या है, परसेंटेज है, तो अगर मैंने कहा 20% आपका रेट ऑफ interest है, जैसे ही 20% आपका रेट ऑफ interest है तो आप क्या कर लेंगे, 100% को मान लेंगे प्रिंसिपल, और रेट ऑफ interest यदि 20% है यानी हर साल आप 20 20 20 करके आप देंगे interest को। तो अगर मैंने कहा कि आप 4 वर्षों के लिए interest देने वाले हैं, 4 वर्षों के लिए, 4 वर्षों के लिए यदि आप ईयर देने वा-, ये देने वाले हैं interest, मतलब हर साल 20 20 20 20 परसेंटेज करके 4 वर्षों में आप जो टोटल interest देंगे वो हो जाएगा 80% का। तो बताइए भाई अब अमाउंट कितना हो गया, अमाउंट कितना हो जाएगा, मतलब 100% में आपका तो प्रिंसिपल था, इसमें 80% को मैं जोड़ दूंगा तो अमाउंट हो जाएगा 180% का। अमाउंट कितना हो जाएगा, 180% का। अब देखिए सवाल कुछ इस तरीके से फ्रेम किया जाता है कि बताइए भाई अगर अमाउंट यानी प्रिंसिपल यानी मूलधन अपना 4 गुना हो गया तो बताइए कि अगर 15 वर्षों में ये हुआ तो आप बताइए ब्याज की दर क्या है। सिंपल सा क्वेश्चन मैं आपसे पूछ रहा हूं। बोलेगा कि मूलधन जो है अपने मूलधन जो है वो अपना 4 गुना हो गया, 4 गुने होने का मतलब क्या हुआ कि 100% हमारा क्या था, 100% हमारा interest था, 4 गुना कर दोगे तो कितना हो जाएगा, 400%। तो मैंने आपको शुरुआती तौर पे बताया आइडेंटिफाई कैसे करना है। मूलधन यदि 4 गुने हो जाता है तो जो मूलधन है वो शुरुआती तौर पे कितना था, 100% था, ये 4 गुना हो गया मतलब कितना, चार सौ, चार सौ परसेंटेज हो गया। तो ब्याज आपने कितना दिया होगा, क्योंकि ये होता है भाई प्रिंसिपल प्लस interest, तो 100% में आपने 300% का interest दिया होगा तब जाके इतना वैल्यू आया होगा। और आपको टाइम दिया गया है कि ये 15 वर्षों में ऐसा हो रहा है, तो अगर ये 15 वर्षों में ऐसा हो रहा है तो आप खुद ही बताइए कि एक एक वर्ष में आपने कितना कितना interest दिया होगा। यहां पर 20% मल्टीप्लाइड बाय 15 करने पर उत्तर आएगा, तो यहां पर 20% आपका उत्तर हो जाएगा। तो इस तरीके से आपका सवाल बन जाता है। तो बताइए भाई यहां पर पेन उठाने की आवश्यकता है? बहुत सिंपल तरीके से आपसे मैं बता रहा हूं कि अगर 100% का 400 हो गया मतलब 300% आपने ब्याज दिया होगा, और अगर 15 वर्षों में ये हो रहा है मतलब हर वर्ष आप 20 20 20 20 करके 300% का ब्याज दे रहे होंगे। क्लियर? चलिए ये तो कुछ तरीके हो गए कि अगर वैल्यू आपके ऐसा कोई वैल्यू है जो कि 100 परसेंटेज के साथ फ्रेंडली है, यानी कि आपका उसका 100 परसेंट निकालना आसान है, यानी कि इसका बट्टा जो है, यानी इसका बट्टा क्या होता है, यानी कि इसका फ्रैक्शनल वैल्यू वन बाय फाइव होता है, तो ये 100 के साथ काफी फ्रेंडली है। यहां से इसका हंड्रेड पर हंड्रेड का वन फिफ्थ वैल्यू बीस होता है, तो बीस परसेंटेज आप निकाल सकते हैं। लेकिन कुछ ऐसे भी वैल्यूज होते हैं जो इससे पूरी तरह से नहीं कटते, तो उसको भी मैं बता देता हूं कि उसको कैसे हैंडल करना है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल 6.25 परसेंटेज, यदि आपको बोला गया 6.25 परसेंटेज का आपको ब्याज देना है, तो यहां से आप 100 लेकर सॉल्व कर सकते हैं, एक तरीका। लेकिन आप लोग ने ये पढ़ के रखा है कि 6.25 परसेंटेज का मतलब होता है वन बाय सिक्सटीन, इसका मतलब क्या होता है, वन बाय सिक्सटीन होता है। तो मैं क्या करूंगा, मैं ये ले लूंगा कि 16 मेरा मूलधन है, 16 यूनिट मेरा मूलधन है, और मेरा जो ब्याज है वो ब्याज कितना है, तो ब्याज मेरा हो जाएगा एक, यानी कि 16 पर मुझे एक का ब्याज देना है। कब, जब मेरी ब्याज की दर कितनी हो गई इस केस में, इस केस में 6.25 परसेंटेज ब्याज की दर हो गई, तो 16 बटा एक था, तो मैं 16 को मान लूंगा प्रिंसिपल, यानी मेरा जो एक वर्ष का ब्याज है वो एक यूनिट है। अब सपोज करिए कि आपने 5 वर्षों तक ब्याज दिया, अगर मैंने 5 वर्षों तक ब्याज दिया तो इसका मतलब मैंने ब्याज कितना दिया होगा, 5 यूनिट ब्याज दिया होगा, और प्रिंसिपल है 16 यूनिट, जिसमें 5 यूनिट का ब्याज लग गया, तो टोटल हमने जो ब्याज दिया यानी कि मिश्रधन दिया वो कितना हो जाएगा, वो 21 हो जाएगा। क्लियर है, ये सारी बातें समझ में आ रही है, क्योंकि डायरेक्टली हम सवाल इसी तरीके से सॉल्व करेंगे। एक और एग्जांपल मैं ले लेता हूं, जैसे कि सपोज करिए कि मेरा जो प्रिंसिपल है वो थर्टी सेवन पॉइंट फाइव परसेंटेज का है। थर्टी सेवन पॉइंट फाइव परसेंटेज हमने कई बार यूज किया है। इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है तीन बटा आठ, तीन बटा आठ, ये इसका फ्रैक्शनल वैल्यू। तो आप 8 को मान लेंगे प्रिंसिपल, किसको मान लेंगे प्रिंसिपल, 8 को मान लेंगे प्रिंसिपल, और 8 का तीन बटे आठ भाग, यानी 8 का सैंतीस दशमलव पांच प्रतिशत मान जो है वो कहीं ना कहीं इसका न्यूमरेटर होता है 3। मतलब कि 8 अगर आपका प्रिंसिपल है तो हर वर्ष आप तीन तीन करके यूनिट में interest पे करोगे, तो इस केस में आपका जो interest है, रेट ऑफ interest एक साल का हो जाएगा 3। और यदि मैं आपसे कहूं कि आपने यहां पर 10 वर्ष तक आपने इतना इतना ब्याज दिया, तो तीन गुने दस करने पर आपका यहां पर जो टोटल interest हो जाएगा वो 30 यूनिट का हो जाएगा। और अमाउंट कितना हो जाएगा, तो अमाउंट होता है प्रिंसिपल जो कि है 8 प्लस interest यानी कि 30, तो 8 प्लस 30 करने पर अड़तीस आ रहा है, तो ये हमारा कहीं ना कहीं अमाउंट बन जाएगा। क्लियर है, यहां तक सारी बातें आपको समझ में आ रही है। चलिए अब ये जो कुछ चीजें मैंने लिखी हुई है ये आपको डायरेक्टली यूज करना है, इसी तरीके से हम सवालों को सॉल्व करेंगे, principal, rate, time, simple interest और अमाउंट। ठीक, तो इसको आप अच्छे से नोट्स बना के रखिए कि इस तरीके से हमें वैल्यूज को हैंडल करना है। तो पूरा का पूरा खेल कहां पर है, प्रतिशत के पहले वीडियो में ये सारी चीजें हमने सीखी है, तो इसको आपको समझना है। ये अगर आप समझते हैं कि इसका फ्रैक्शनल वैल्यू क्या होता है, तो इस फ्रैक्शनल वैल्यू के ऊपर सारी चीजें निर्भर है। तो प्रतिशत के फर्स्ट वीडियो में मैं ये, ये सारी चीजें बता के रखा हूं, तो कहीं ना कहीं परसेंटेज जैसा ही है ये, और परसेंटेज के ऊपर अगर आपका पकड़ है तो इन सब चीजों के ऊपर आपका पकड़ अच्छा खासा रहेगा ही। ठीक है, चलिए, तो ये कुछ थ्योरी सी थ्योरी की बात हो गई। एक इंपॉर्टेंट फॉर्मूला आप लोग नेट नोट करके रखेंगे और ऊपर लिख के रखना कि केवल simple interest के लिए है ये।
फॉर्मूला अभी नोट करके रखिए, जब सवाल आएगा तो मैं आपको ये फॉर्मूला के जरिए और विदाउट फॉर्मूला भी आपको बताऊंगा, और ऐसा फॉर्मूले में लिखा है तो क्यों हो रहा है ये भी मैं आपको बताऊं, क्योंकि ये आपका जो है फेवरेट क्वेश्चन होता है किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम का कि अगर अमाउंट जो है वो एन वन गुना होता है, एन वन गुना हो जाता है टी वन टाइम में और एन टू गुना हो जाता है टी टू टाइम में, मतलब प्रिंसिपल का एन वन गुना हुआ टी वन वर्ष में, प्रिंसिपल का एन टू गुना हुआ टी टू वर्ष में, तो आपसे कोई भी यहां पर वैल्यू पूछ सकता है, जैसे कि एन वन एन टू दे दिया और टी वन दे दिया, टी टू का मान पूछ रहा है, या ऐसा बोल देगा कि एन वन टी वन और टी टू दे दिया लेकिन एन टू नहीं दिया तो एन टू का वैल्यू पूछ लेगा। तो इनके बीच का जो रिलेशन है वो यह है कि एन वन माइनस एक बटा एन टू माइनस एक बराबर T one by T two. बड़े बड़े अक्षरों में लिखना कि ये केवल simple interest के लिए है, यानी केवल साधारण ब्याज के लिए, केवल और केवल साधारण ब्याज के लिए आप इसको यूज करेंगे, क्योंकि सेम सवाल आपका चक्रवृद्धि ब्याज में लगता है और वहां पे ये कॉन्सेप्ट नहीं लगता है, वहां पे कुछ अलग कॉन्सेप्ट लगता है जो मैं आपको आने वाले वीडियोस में समझाऊंगा। ठीक, चलिए आते हैं कुछ सवालों पर। A sum of money becomes 11 by 8 times of itself in 3 years, then what is the rate of interest of SI? ठीक है, यानी कि what is the value of R आपको निकालना है। कोई धनराशि जो है वो आर प्रतिशत साधारण ब्याज की दर से तीन वर्षों में स्वयं का ग्यारह बटे तीन गुना हो जाती है, तो आपको बताना है कि ब्याज की दर कितनी है। सबसे पहली बात, अगर कोई अमाउंट इतना हो गया, इसका मतलब यह है कि प्रिंसिपल यदि आठ था तो अमाउंट जो है वो कितना हो गया, वो हो गया ग्यारह। इसका मतलब simple interest हमने तीन दिया होगा और टाइम जो दिया है वो तीन वर्ष में दिया है, यानी हर वर्ष जो है हम जो interest दे रहे होंगे वो कितना होगा, वो हो जाएगा एक का। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? अमाउंट आठ था, अमाउंट जो है वो प्रिंसिपल का कितना हो गया बोल रहा है सवाल में, ग्यारह बटे आठ हो गया, मतलब प्रिंसिपल यदि आठ है तो अमाउंट ग्यारह हो जाएगा। क्लियर? और अगर अमाउंट इतना है तो हमने interest यानी ब्याज तीन यूनिट का दिया होगा, और ब्याज तीन यूनिट का तीन वर्षों में दिया है, तीन वर्षों में मतलब हर वर्ष हम एक यूनिट ब्याज दे रहे होंगे, और हर वर्ष जितना यूनिट ब्याज देते हैं उसी को ब्याज की दर कहते हैं। तो रेट का परसेंटेज निकालना है, तो एक वर्ष में हमने एक यूनिट ब्याज दिया जो कि आठ का है, मल्टीप्लाइड बाय सौ करोगे तो कहीं ना कहीं साढ़े बारह आ जाएगा, ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट। ठीक, कई लोगों को अगर समझ में नहीं आ रहा है तो आप यहां पर नॉर्मल तरीका यानी कि हमारा जो एस आई सी आई का फॉर्मूले है उसी के जरिए आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। ठीक, तो उसमें भी कोई बुराई नहीं है, आप सॉल्व करना चाहते हैं ऐसे सॉल्व होगा। अमाउंट बराबर जो है इलेवन पी बाय एट है, तो यहां से आप कह सकते हैं कि simple interest क्या होता है, तो अमाउंट माइनस प्रिंसिपल होता है, क्योंकि देखिए हमने ये देखा है कि अमाउंट जो होता था वो प्रिंसिपल प्लस interest होता था, तो simple interest क्या होगा कि जितना मिश्र धन है माइनस जितना जो मूलधन था, यानी ग्यारह पी बाय आठ माइनस पी करोगे तो कहीं ना कहीं तीन पी बटा आठ आएगा। अब जब simple interest आ गया तो फॉर्मूला आप जानते हैं simple interest बराबर पी आर टी बटा सौ होता है, ये हमने सीख लिया है। तो यहां से प्रिंसिपल के जगह क्या लिखना है, थ्री आर बाय एट लिखना है, प्रिंसिपल तो पी का पी है, सॉरी यहाँ पी बाय एट होगा तो ये पी बन जाएगा, ठीक है। रेट ऑफ interest कितना है, तो रेट ऑफ interest आपका बन गया, अच्छा रेट आर निकालना है हमें, टाइम तीन है, डिवाइडेड बाय सौ करिए, कहीं ना कहीं आपका वैल्यू आ जाएगा साढ़े बारह प्रतिशत फिर से। तो इस तरीके से भी आप सॉल्व करना सीख के रखिए, क्योंकि फॉर्मूला भी कहीं कहीं पे यूज होता है। अगला सवाल देखते हैं, यहां दिया हुआ है the simple interest of a sum is one sixteenth of the principal, then the number of years is equal to the rate of interest per annum, then what is the rate of interest per annum. यदि कोई साधारण ब्याज जो है, साधारण ब्याज मूलधन का इतना प्रतिशत है और वर्षों की संख्या जो है वो दर प्रतिशत के बराबर है, तो बताना है कि प्रतिशत वार्षिक ब्याज कितना है। मतलब देखिए डायरेक्ट बोला हुआ है साधारण ब्याज जो है वो पी आर टी बटा सौ होता है, और साथ में ये बोला कि जो simple interest है वो प्रिंसिपल का एक बटा सोलह हिस्सा होगा, ये प्रिंसिपल है। रेट और टाइम दोनों बराबर बोला गया, यानी जितना रेट है उतना टाइम बोला गया, तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, यानी जितना एक्स है ये भी एक्स उतना ही है, न्यूमेरिकली ऐसा कह रहा है, बटे में सौ आ जाएगा। तो देखिए ये पी से पी कट गया। यदि मैं स्क्वायर रूट ले लूं सबका, सबका स्क्वायर रूट लेने पर यहां पर भी स्क्वायर रूट, इसका भी स्क्वायर रूट ले लेते हैं, ठीक है, सबका स्क्वायर रूट मैं लूंगा तो ये पूरा का पूरा स्क्वायर रूट, स्क्वायर रूट और इसका भी स्क्वायर रूट ले लेते हैं, तो कहीं ना कहीं वैल्यू आ जाएगा यहां पर एक्स बटा दस और यहां पे एक बटा चार, मतलब x कितना है तो दस बटा चार है, मतलब ढाई प्रतिशत है, और x ही आपका रेट भी था, x ही आपका टाइम भी था, तो रेट है ढाई परसेंट, टाइम है ढाई साल, मतलब कहीं ना कहीं आंसर जो है वो है ए। क्लियर है, ये वाले बात समझ में आ गई। आगे बढ़ते हैं, तीसरे प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। A farmer borrowed अड़तालीस सौ रुपया at 25% simple interest per annum. At the end of 5 years, he cleared this account by paying rupees 8,800 and a goat. The cost of the goat is. एक किसान ने प्रति वर्ष क्या किया तो 25% दर से साधारण ब्याज पर अड़तालीस सौ रुपए उधार ली। पांच साल के अंत में उन्होंने क्या किया, आठ हजार आठ सौ रुपए और एक बकरी के साथ इसका भुगतान उधार चुका दिया। तो बकरी की लागत क्या है ये हमें बतानी है। तो इस सवाल में क्या दिया हुआ है, मूलधन दिया हुआ है। देखिए पहचानना बहुत जरूरी है। उसने ये जो बोरो किया था शुरुआती तौर पे जो हम उधार लेते हैं इस पर ब्याज लगता है, मतलब ये क्या है तो प्रिंसिपल है, तो आइडेंटिफाई करना जरूरी है। और 25% अगर पांच वर्षों तक आप देंगे तो कहीं ना कहीं आपका जो ब्याज हो जाएगा, यानी कि अमाउंट जो आपको पे करना होगा वो 125% हो जाएगा, क्योंकि सॉरी 125% आपका ब्याज होगा, 225% आपका अमाउंट हो जाएगा। तो अगर मैं यहां से पूछूं आपसे simple interest आपने कितना दिया अड़तालीस सौ का, अड़तालीस सौ का, क्योंकि यहां पर पांच पच्चीस परसेंट तो एक वर्ष का है और पांच वर्षों तक आप ये ब्याज दे रहे हैं, तो कहीं एक सौ पच्चीस परसेंटेज जो है इतना ब्याज आपको देना पड़ेगा। जैसे 125% आया तो आप इसको सॉल्व कर सकते हैं।
ये हो जाएगा आपका अड़तालीस सौ मल्टीप्लाइड बाय एक सौ पच्चीस बटा सौ। एक सौ पच्चीस कैसे है समझ में आया, क्योंकि पच्चीस परसेंट तो एक वर्ष का है ना, पांच वर्ष में एक सौ पच्चीस परसेंट आपको देना पड़ेगा। दो जीरो यहां से कट जाएंगे और एक सौ पच्चीस से मल्टीप्लाई करने का सबसे बेहतरीन तरीका मैं आपको बताऊंगा कि आप इस एक सौ पच्चीस को लिख दीजिए एक हजार बटा आठ। एक सौ पच्चीस को मैं क्या लिख दूंगा, एक हजार डिवाइडेड बाय आठ। तो पांच के मल्टीपल्स में जब कोई मल्टीप्लीकेशन चलता है तो आप क्या कर सकते हैं, एक हजार बटे आठ इस तरीके से उसको लिख सकते हैं, क्योंकि आठ से काटना ज्यादा आसान है, ये छह गुने होगा और ये वैल्यू हो जाएगा छह हजार। मतलब ये तो आपको ब्याज देना है। तो अमाउंट की यदि मैं बात करूं, अमाउंट कितना देना होगा, अमाउंट आपको देना होगा प्रिंसिपल जो कि अड़तालीस सौ रुपया था प्लस आपका जो ब्याज है जो कि छह हजार रुपया है, दोनों को जोड़ने पर दस हजार आठ सौ रुपया आपको देना पड़ रहा है। लेकिन आपने जो दिया है यहां पर अमाउंट वो क्या दिया, आठ हजार आठ सौ रुपया दिया, आठ हजार आठ सौ रुपया दिया, प्लस हमने क्या दिया तो गोट दिया। अब आप खुद ही बताइए कि एक्स्ट्रा जो हम गोट दे रहे हैं वो बाकी भुगतान के लिए होगा, यानी कि अगर मैं इन दोनों को माइनस करूं तो दो हजार रुपया आ रहा है, तो गोट का दाम भी दो हजार रुपया ही होना चाहिए, जो कि है बी का उत्तर। B is the correct answer. Clear है, समझ में आ गया बात? चलिए आगे बढ़ेंगे। What will be the simple interest earned on an amount of fifteen thousand two hundred rupees in six months at the rate of twelve point five percent per annum? तो simple interest कितना मिलेगा जब छह महीने की बात हो रही है और बावन सौ रुपया है, बारह हजार दो सौ रुपया है और रेट ऑफ interest कितना है तो साढ़े बारह परसेंटेज। तो simple interest एक वर्ष का अगर निकालना होता तो आप क्या करते, पंद्रह हजार दो सौ का साढ़े बारह परसेंट यानी एक बटा आठ निकालते, ये हो जाता एक वर्ष का ब्याज। लेकिन यहां पर आपको छह महीने का ब्याज निकालना है। छह महीने का मतलब क्या होता है, आधा साल। तो छह महीने का ब्याज का मतलब क्या हुआ, छह बटा बारह, क्योंकि हम यहां पर एक वर्ष की बात कर रहे थे कि एक वर्ष में साढ़े बारह परसेंट इतना होता है, क्योंकि simple interest का डेफिनेशन यही है कि एक वर्ष में आपने जितना ब्याज दिया वो आपका प्रतिशत कहता है, और प्रतिशत कितना है, साढ़े बारह परसेंट है। साढ़े बारह परसेंट का मतलब वन बाय एट होता है, मतलब इत-, इसका वन बाय एट जो है वो एक वर्ष का ब्याज है, लेकिन छह महीने का ब्याज निकालना था तो और आधा हो जाएगा ये, और आधा करने पर, और आधा करने पर वन बाय सिक्सटीन आ रहा है। तो बताइए भाई वैल्यू कितना आएगा, दो से काटोगे तो यहाँ सेवन सिक्स डबल जीरो आएगा, आठ से यदि मैं काटूं इसको तो नौ बार कटेगा, चार आ रहा है तो पचास, ठीक है, नौ सौ पचास जो है इतने का आपको ब्याज मिल जाएगा, आ, छह महीने के बाद। क्लियर है, यहां पर ब्याज निकालना था, ब्याज के ऊपर निर्धारित सवाल है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन यहां आपके स्क्रीन पर है, दिया हुआ है, a person borrowed two thousand rupees for three years at six percent per annum simple interest. He immediately lends it to another person at eight percent per annum for three years. Find the gain in the transaction. एक व्यक्ति क्या करता है, दो हजार रुपए के साधारण ब्याज पर तीन वर्षों के लिए छह प्रतिशत प्रति वर्ष के हिसाब से उधार लेता है। वह तुरंत इसे किसी अन्य व्यक्ति को तीन वर्षों के लिए आठ प्रतिशत के उधार दर से उधार देता है। तो पूरे लेन देन में लाभ क्या है उसको बताना है आपको। तो देखिए सबसे पहली बात, अगर दो हजार रुपए दो हजार रुपए के हिसाब से अगर कोई व्यक्ति ब्याज ले रहा है, ठीक, और इसने कितने वर्षों के लिए ब्याज लिया, तो तीन वर्षों के लिए लिया, और साथ ही साथ छह प्रतिशत पर एनम के हिसाब से इसने ब्याज लिया था। तो यहां पर यह पर्सन है, ये पर्सन थोड़ा स्मार्ट है, इसने क्या किया, मैं सो, वो सोचता है कि इसके ऊपर पैसे कमाए जाए, तो यहां से वो आगे क्या करता है, आठ प्रतिशत ब्याज की दर से तीन वर्ष के लिए एक दूसरे व्यक्ति को दे देता है। मतलब कुल मिला के आठ आठ प्रतिशत के हिसाब से इसके, इसको पैसे मिलने वाले, यानी तीन वर्षों में चौबीस परसेंट मिलेगा, और यहां से छह प्रतिशत के हिसाब से तीन वर्षों में अट्ठारह प्रतिशत इसको चुकाना होगा। तो दोनों के हिसाब से अगर देखा जाए तो इतना पैसे उसको वापस देने और इतने पैसे इसको मिलने वाले, यानी छह परसेंटेज इसको फायदा होगा यहां पे बीच में। सिक्स परसेंटेज किसका, तो दो हजार का। तो दो हजार का सिक्स, सिक्स परसेंटेज का मतलब कितना हो गया, तो यहां से परसेंटेज दो जीरो यानी कि एक सौ बीस रुपया इसको फायदा हो रहा है। तो बी जो सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर, यहां तक बातें समझ में आ गई। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक हजार रुपए की इन्वेस्टमेंट में क्या हुआ, पांच प्रतिशत पर एनम के हिसाब से हमने interest दिया। Interest is added to the principal after every ten years, then the amount will become two thousand after. यहां दिया है कि एक हजार रुपए के साधारण ब्याज पे हमने पांच प्रतिशत निवेश किया था। ब्याज के प्रत्येक दस वर्ष के बाद मूलधन पर जोड़ दिया जाता है, तो दो हजार होने में कितना समय लगेगा ये बोल रहा है। देखिए simple interest तब तक नहीं बदलता है जब तक आप यहां पर प्रिंसिपल, रेट और टाइम को ना बदलें, क्योंकि simple interest का मतलब क्या होता है, simple interest होता है प्रिंसिपल, रेट, टाइम बटा सौ। या हम इसको ऐसा कह सकते हैं कि simple interest जो है वो प्रिंसिपल का, रेट का और टाइम का समानुपाती है। यदि आप किसी भी चीज को यहां पर अनुपात में बदल दें, प्रिंसिपल को बदल दें, रेट को बदल दें और टाइम को बदल दें, तो simple interest सीधा सीधा इफेक्ट कर जाता है। अब यहां से आपको समझना है कि हम यहां से कुछ अमाउंट को हमने एक हजार रुपए के अमाउंट को हमने निवेश किया था, एक हजार रुपए को हमने निवेश किया था, और जैसे ही हमने एक हजार रुपया निवेश किया, पांच प्रतिशत के हिसाब से हमने निवेश किया था। अब आपको बताना है कि ये कितने समय में दो हजार रुपया बनेगा। तो देखिए दो हजार रुपया बनने का मतलब इसका दो सौ, सौ परसेंट आपको interest देना होगा, क्योंकि एक हजार का interest देना है। लेकिन मजे की बात यह है कि दस साल में आपका पांच परसेंटेज रहेगा ब्याज, मतलब दस साल में, पहले दस साल में क्या होगा, पहले दस साल में आपका पांच प्रतिशत के हिसाब से आपको ब्याज देना है, यानी फिफ्टी परसेंट के, के हिसाब से आपको ब्याज देना है। तो यहां जो simple interest आपको देना होगा वो पांच सौ रुपया होगा। अब अगले दस साल में जब आप जाओगे, अगले दस साल में आप जाओगे तो यहां से जो आपकी प्रिंसिपल है ये इतना नहीं रहेगा, क्योंकि आपको बोला गया कि मूलधन पे हर दस वर्ष में जो ब्याज अर्जित हुआ उसको मूलधन में जोड़ दिया जाता है। मतलब अब अगले दस वर्षों के लिए जो आपका मूलधन है वो कितना रहेगा, वो जाएगा पंद्रह सौ रुपया।
अब आप यहां से खुद सोचिए कि आपको जो अमाउंट टोटल बनाना है, यहां का जो interest है इसको जोड़ने के बाद हमें कितना बनाना है, तो हमें बनाना है दो हजार रुपया। मतलब यहां से हमें जो ब्याज देना होगा वो कितना देना होगा, पांच सौ रुपया देना होगा ब्याज। और, और ये पांच सौ रुपया देने के लिए आपके पास जो ब्याज की दर है वो है फाइव परसेंटेज। फाइव परसेंटेज का मतलब इसका पांच प्रतिशत, मतलब प्रति वर्ष अब आप जो ब्याज देंगे वो कितना देंगे, तो यहां पर आपका जवाब होगा हम पचहत्तर पचहत्तर रुपया देकर, सेवेंटी फाइव सेवेंटी फाइव रुपीज देकर इतना ब्याज हम चुकता करेंगे। क्योंकि देखिए हर वर्ष आपको पचहत्तर रुपया देना है, क्योंकि अगर आप खुद ही सोचिए कि पहले के दस वर्ष में पांच परसेंट, पांच परसेंट, पांच परसेंट के हिसाब से, पहले के दस वर्ष में यदि पांच परसेंट ब्याज की दर के हिसाब से हम यहां पर दे रहे थे तो यहां पांच सौ रुपया हुआ था, जिसमें कोई गलती नहीं है। लेकिन अगले बारे में पांच परसेंटेज अगर पूरे दस वर्ष आप गुजार दें तो कहीं ना कहीं वैल्यू जो है वो दो हजार से बड़ा हो जाएगा। तो ऐसा नहीं करना है, हमको दो हजार बनाना है, मतलब पांच सौ का ही ब्याज और देना बचा हुआ है, और इस पांच सौ को ब्याज देने के लिए हर वर्ष आप यहां से जो ब्याज देंगे वो इसका पांच परसेंट देंगे, क्योंकि ब्याज की दर नहीं बदल रही, प्रिंसिपल बदल रहा है। प्रिंसिपल बदला तो interest बदलेगा हर साल का। तो पहले तो हम यहां पर हर वर्ष पचास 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 यानी कि इसका पांच परसेंट दे रहे थे तो पांच सौ रुपया हुआ दस साल में। अब जब पांच परसेंट दे रहे हो तो हर साल पचहत्तर पचहत्तर परसेंट देना होगा, और पचहत्तर परसेंट देने का मतलब कितना टाइम लगेगा यहां पर पांच सौ बनाने के लिए, तो टाइम बराबर हो जाएगा पांच सौ डिवाइडेड बाय पचहत्तर। पच्चीस से मैं काटूं तो ऊपर नीचे तीन आएगा, ऊपर आ जाएगा बीस, मतलब छह दो बट छह सही दो बटा तीन वर्ष। मतलब अब यहां से आपको जो वर्ष लगने वाले हैं पांच सौ और ब्याज लाने के लिए वो है छह सही दो बटा तीन वर्ष। पहले दस वर्ष लगे थे, अब छह सही दो बटा तीन वर्ष और लगे, मतलब बी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है? कोई फार्मूला यूज करने की आवश्यकता नहीं है, बस कॉन्सेप्ट को आप यूज करते हुए, कॉन्सेप्ट समझते हुए इस तरीके के सवाल को आसानी से लगाया जा सकता है। अगला सवाल देखते हैं। A sum of rupees thirty five hundred gives a simple interest of two hundred eighty rupees in two years. What is the rate of interest per annum? पैंतीस सौ रुपए की राशि जो है दो साल में इतना ब्याज देती है, साधारण ब्याज, तो प्रतिवर्ष ब्याज की दर क्या है बताना है। मतलब देखिए एक वर्ष में हम जो ब्याज दे रहे होंगे वो कितना दे रहे होंगे, एक वर्ष में हम दे रहे होंगे एक सौ चालीस रुपया, ठीक है। तो आपसे रेट ऑफ interest ही तो पूछ रहा है, और रेट ऑफ interest क्या होता है, एक साल में आपने जितना ब्याज दिया वो कितना है ब्याज का दर, क्योंकि दो साल में इतना साधारण ब्याज है तो एक साल में आपने कितना दिया होगा, एक सौ चालीस रुपया दिया होगा। और ब्याज की दर कहती है कि एक साल का जो ब्याज है वो मूलधन का जितना परसेंटेज है, इसी को ही हम कहते हैं ब्याज की दर, ठीक। तो दो जीरोस दो जीरोस काट देते हैं, सात से काटोगे या पैंतीस का पांच गुणे है ना, या ऐसा देख लीजिए सात से काटोगे तो नीचे पांच और यहां पर ऊपर में बीस आ रहा है, मतलब चार परसेंटेज आपका ब्याज है, ठीक। रेट ऑफ interest कितना है, तो आपका जवाब होगा सर चार परसेंटेज। आगे बढ़ते हैं।
Principal fetches a simple interest of 708.75 at the rate of 12.5% per annum. What is the principal? 10 वर्षों में आपको जो ब्याज मिल रहा है साढ़े बारह प्रतिशत ब्याज की दर से, वो कितना है? इतना है, ठीक। तो आपको बताना है मूलधन कितना है। तो सिंपल फॉर्मूला आप लगा सकते हो कि एसआई जो होता है वो कितना होता है, प्रिंसिपल रेट बता 100 multiplied by 100 divided by 100 multiplied by time. तो साढ़े बारह का फ्रैक्शनल वैल्यू होता है एक बटा आठ। प्रिंसिपल आपको निकालने को कहा गया, टाइम कह रहा है 10 वर्ष, और यहां पर जो वैल्यू दिया है वो दिया है 708 गुने सेवन फाइव। तो प्रिंसिपल एक्चुअली हुआ कितना, इस 8 को यहां लेकर जाओगे तो मल्टीप्लाई होगा इससे, 8 से मल्टीप्लाई करोगे तो बताइए कितना आएगा, 40, 8 गुने 5 40, फिर 56 प्लस 4 करोगे तो 60 आएगा, 8 गुने 8 64 प्लस 6 करोगे तो 70 आएगा, फिर यहां पर 7 आ रहा है और यहां 560 आ रहा है। दो डेसिमल थे तो दो, दो डेसिमल यहां लगा लेता हूं, और बटे में ये 10 नीचे जाएगा ना, डिवाइड होगा 10 से, तो 1010 से कर गया, मतलब यहां 567 वैल्यू आ रहा है। क्लियर? तो 567 यानी कि ये वाला जो उत्तर है ये सही हो जाएगा इस सवाल का। क्लियर है? यहां तक बातें समझ में आ गई। चलिए आगे बढ़ते हैं। At what percentage simple interest per annum will rupees 600 amount to this much in 4 years? तो कितने प्रतिशत ब्याज की दर से 600 रुपया इतना बन जाएगा, बोल रहा है आपको 4 वर्षों के समय में। तो प्रिंसिपल दिया हुआ है, क्योंकि देखिए कभी भी आपको बोलता है कि इतना रुपया इतना हो गया, इसका मतलब यह है कि प्रिंसिपल जो है वो 600 रुपया है, इसमें आपने ब्याज जोड़ा तो अमाउंट बन गया। तो ब्याज अमाउंट कितना है, 720 रुपया, मतलब आपने जो वैल्यू दिया वो कितना दिया, 120 रुपया दिया। ये क्या है, ये साधारण ब्याज है। और कितने वर्षों में दिया, तो आपका जवाब होगा 4 वर्षों में। तो मैं आपसे पूछना चल-, चाहता हूं कि एक वर्ष में आपने कितना ब्याज दिया, आप कहोगे 120 डिवाइडेड बाय 4 जो कि तीस, तीस रुपया, 30 रुपीस। एक वर्ष में जितना ब्याज देते हैं मूलधन का वही रेट होता है, तो रेट का वैल्यू हो जाएगा 30 डिवाइडेड बाय 600 मल्टीप्लाइड बाय 100। दो जीरो यहां से कट हो जाएंगे, 6 से काटोगे ऊपर वाला वैल्यू तो 5 परसेंटेज आ जाएगा, 5 परसेंटेज। क्लियर? बी सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। How much time will it take for rupees 550 to yield 121 as interest in 5.5% per annum? तो कितना समय लगेगा यदि पांच प्रति-, पांच दशमलव पांच प्रतिशत ब्याज की दर से 121 रुपया में अगर पांच सौ बीस, पचास रुपए का ब्याज मिल रहा है। तो सिंपल सी बात है, एसआई बराबर होता है principal rate time divided by 100। Simple interest कितना देना है, 121 रुपया देना है। ये 550 प्रिंसिपल है, रेट जो है वो कितना है, 5.5 है, बटा में 100 लगाना पड़ेगा क्योंकि प्रतिशत है। और टाइम बताओ कितना है, टाइम निकालना है हमें, तो सिंपल है, एक डेसिमल को यहां से हटाने के लिए मैं इस जीरो को कैंसिल कर देता हूं, तो ये पचपन इंटू पचपन हो जाएगा। यहां इसमें वैल्यू जो है ग्यारह इंटू ग्यारह छुपा हुआ है, तो ग्यारह इंटू ग्यारह को इसके ग्यारह से काटेंगे तो पांच, इसके ग्यारह से काटेंगे तो यहां भी पांच आएगा। पांच इंटू पांच पच्चीस होता है, तो ये चार बार कट जाएगा, मतलब टाइम जो है कितना आ जाएगा, चार साल हो जाएगा। तो फॉर्मूलाज खराब नहीं है, फॉर्मूला से भी फटाफट आंसर आ जाते हैं, खासतौर से जो आसान वाले सवाल होते हैं फॉर्मूला बेस्ड, उसमें आप जरूर फॉर्मूला यूज करिए। ऐसा नहीं है कि फॉर्मूला को हमें भुलाकर हमेशा बेसिक से ही करना है, बेसिक से भी सॉल्व होता है, कहीं ना कहीं फॉर्मूला भी यूज होता ही। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वैल्यू जो है इस सवाल का बताइए क्या निकालना है। Roshan obtained an amount of 5100 as simple interest on certain sum at 10% per annum for 6 years. What is the amount invested by Roshan? तो he got किसी निश्चित राशि पर 10% ब्याज की दर से 6 साल के बाद साधारण ब्याज के रूप में इतना मिला, तो बताना है कि उसने कितना निवेश किया था। तो 10% ब्याज की दर है और आपने 6 वर्ष के लिए इसको लगाया, इसका मतलब साधारण ब्याज जो आप दोगे वो कितना होगा, 60% होगा। और मूलधन अपना कितना होता है, तो मूलधन अपना खुद का 100% होता है। 60% का मान आपको दिया हुआ है 5100, तो क्या आप यहां से मूलधन बता पाएंगे? अगर 60% इतना है तो 100% निकालना कोई बड़ी बात नहीं है। 5100 डिवाइडेड बाय 60 मल्टीप्लाइड बाय 100, तो अगर मैं इसे 20 से काटूं तो यहां 3 और यहां 5 आएगा, 3 से इसे काटने पर 17 आएगा और 17 गुने 5 होता है 85, और दो जीरोस आगे लग जाएंगे। 8500 का मतलब सी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Four, 4500 becomes 5500 in 2 years at a certain rate of simple interest. If the rate of interest becomes 3.5 times of itself and the amount of the same principal in five, 4 years will be. पैंतालीस रुपए की साधारण ब्याज के किसी निश्चित दर पर 2 वर्षों में 5500 रुपए हो जाती है। यदि दर स्वयं का 3.5 गुना हो गया तो 4 वर्षों के बाद मूलधन कितना बन जाएगी, ये हमें बताना है। तो सबसे पहली बात, आपको जो ये अमाउंट है ये आपका 4500 रुपया आपका प्रिंसिपल है। इसमें जब हमने कुछ जोड़ा तो अमाउंट आ गया जो कि है 5500 रुपया का, ठीक है। मतलब आपने जो interest दिया, प्रिंसिपल में interest जोड़ने पर ये अमाउंट बनता है, मतलब यहां से इन दोनों का जो डिफरेंस है 1000 रुपए, ये हमने ब्याज के रूप में दिया होगा। लेकिन यहां से बोल रहा है कि ब्याज जो है वो अपना 3.5 टाइम्स हो जाता है और साथ में पहले वाला जो है वो 2 वर्ष का था तो अब 4 वर्ष का है। तो अगर मुझे ये, ये निकालना है कि simple interest में चेंज क्या हुआ, क्योंकि देखिए simple interest जो है वो समानुपाती होता है किसका किसका, प्रिंसिपल का, रेट का और टाइम का। तो अगर प्रिंसिपल में, रेट में या टाइम में कुछ भी बदलाव हो रहा है तो वो बदलाव सीधा सीधा simple interest में दिखाई देता है।
टाइम को हम डबल कर रहे हैं कहीं ना कहीं, क्योंकि अगर आप देखोगे दो वर्ष से आपने यहाँ पर कितना वर्ष कर दिया, चार वर्ष कर दिया, तो सौ, एक हजार का ब्याज नहीं लगेगा। एक हजार का ब्याज तब का है जब दो वर्ष लग रहे थे, तो बटा दो करोगे तो ये हो जाएगा एक वर्ष का ब्याज मल्टीप्लाइड बाय चार वर्ष करने पड़ेंगे, क्योंकि अब आप यहाँ पर चार वर्षों के लिए इस ब्याज को लगा रहे हैं। साथ ही साथ रेट ऑफ interest भी 3.5 गुना हो गया, तो पहले रेट ऑफ interest अगर एक था तो अब इसमें रेट ऑफ interest साढ़े तीन गुना हो जाएगा, यानी 3.5। तो अब आपको बताना है वैल्यू कितना आएगा interest के रूप में। दो से काटोगे इसको तो दो बार, दो इंटू साढ़े तीन सात होता है, सात इंटू हजार करोगे तो सात हजार आपका ब्याज का ब्याज ही सात हजार रुपया का हो गया। प्रिंसिपल चेंज नहीं हो रहा है तो पैंतालीस सौ रुपए में इतना जोड़ोगे तो यहां पर ग्यारह हजार पांच सौ रुपए आपका अमाउंट बनेगा। तो उत्तर क्या हो जाएगा, डी इस सवाल का सही उत्तर है। ठीक है, आसान लग रहा है साधारण ब्याज। ठीक है, वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन दबा के आप सब्सक्राइब भी करें चैनल को, ताकि सारे के सारे नोटिफिकेशंस आपको टाइमली मिलते रहें। ठीक है, आपके लाइक और सब्सक्राइब से जो है हमारा मोटिवेशन हाई रहता है कि हम इस तरह के कंटेंट और अच्छे कंटेंट आपको लेकर आए आपके लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आपके स्क्रीन पर है। एक्स वाई जेड जो है वो सम ऑफ मनी है, सच that Y का simple interest मिलता है एक्स पर, जेड का simple interest, interest मिलता है वाई पर सेम टाइम में and at the same rate of interest. तो what then we have, देखिए साधारण ब्याज के किसी दर पर, उतने ही दर पर और उतने समय पर आपको बोला जा रहा है कि एक्स पर जो साधारण ब्याज है, वाई, वाई एक्स पर साधारण ब्याज है और जेड वाई पर साधारण ब्याज है। तो हमें क्या बताया है कि simple interest is directly proportional किसके किसके, प्रिंसिपल के, रेट के और टाइम के। तो इसमें से यदि बोला गया कि रेट और टाइम सेम है तो आप डायरेक्टली लिख सकते हैं कि simple interest जो है वो समानुपाती है किसका, प्रिंसिपल का। तो y का हमें यहां पर जो interest मिला, x का interest, देखिए y is the simple interest on x, तो y जो है ये समानुपाती हो जाएगा x पे, और z मिला किस पर, z is the simple interest on y, तो z हो जाएगा समानुपाती किस पे, तो y पे। दोनों समानुपाती एक दूसरे से हैं, तो इसको मैं इक्वल टू करके बराबर कर सकता हूं, यानी रिलेशन ये मिलेगा कि y square जो है ये x z के बराबर है, क्योंकि इतना प्रिंसिपल पे इतना ब्याज मिल रहा था पहले वाले केस में, दूसरे प्रिंसिपल पे इतना ब्याज मिल रहा था, और रेट और टाइम इक्वल है तो रेट और टाइम को यहां लेने की कोई जरूरत नहीं है। उत्तर हो जाएगा कि वाई स्क्वायर बराबर जो है वो है एक्स जेड के। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, the simple interest on a sum of money will be rupees six hundred after ten years. If the principal is tripled after five years then what will be the total interest at the end of the tenth year. देखिए किसी धनराशि पर दस वर्षों के बाद जो मूलधन जो प्राप्त होना था, जो साधारण ब्याज था, किसी मूल, किसी धनराशि पर साधारण ब्याज जो है दस वर्षों में इतना होता है, इतना होगा बोल रहा है, यानी कि छह हजार छह सौ रुपया जो है वो साधारण ब्याज है दस वर्षों में, यानी हर वर्ष सिक्सटी सिक्सटी करके इस तरीके से। यदि मूलधन को पांच वर्ष के बाद तीन गुना कर दिया जाता है तो दसवें वर्ष के बाद अंत में जो कुल ब्याज होगा वो क्या होगा। देखिए सबसे पहली बात आप समझिए यहां क्या है।
टोटल समय 10 वर्ष का है, टोटल समय 10 वर्ष का है, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक, स्टार्टिंग से लेकर एंड तक कितना समय, 10 वर्ष का समय है, ठीक। तो 10 वर्ष के समय में हमें जो मूलधन प्राप्त करना है वो कितना है, 600 रुपया का। मतलब यहाँ पर 600 रुपए मिलने वाले हैं, ये साधारण ब्याज है, इतना ब्याज हमें मिलना है। लेकिन यहाँ पर छो-, छोटा सा एक ट्विस्ट ये कर दिया कि बोल रहा है कि भाई 5 वर्षों के बाद जो है मूलधन को 3 गुना कर दिया जाता है। तो ये 5 वर्ष का समय अलग कर दिया यहाँ पे और अगले 5 वर्ष को इसने अलग कर दिया। इसमें क्या हो रहा है, इसमें ब्याज जो है पहले के जो, जैसे कि सपोज करिए यहाँ 10 वर्ष थे तो हर वर्ष बराबर बराबर मिलना है ये ब्याज, और अगर 5 वर्ष और 5 वर्ष को अलग कर दूँ तो ये भी 300 रुपया पहले वाले में मिलेगा, पहले 5 वर्षों में, और यहाँ पर भी 300 रुपया मिलना था पहले के हिसाब से। लेकिन उसने किया क्या कि प्रिंसिपल को 5 वर्ष के बाद 3 गुना कर दिया, और प्रिंसिपल क्योंकि 3 गुना हुआ तो अब ये जो अगले 5 वर्ष है, यहाँ पर टाइम सेम है, रेट सेम है, तो प्रिंसिपल 3 गुना हुआ तो interest भी 3 गुना होगा, यानी यहाँ जो 300 रुपया मिल रहा है इस 300 के जगह पे मुझे 3 गुना करना पड़ेगा, मतलब यहाँ पे मुझे 900 रुपये मिलेंगे ब्याज। अब यहाँ पर जो ब्याज मिलेगा वो 900 रुपया मिलेगा, 300 रुपया नहीं मिलेगा, ठीक। इस चीज का आपको नोट करना है। तो टोटल interest कितना मिला पूछ रहा है, तो पहले के 5 वर्ष में 300 रुपया, अगले के 5 वर्ष में 900 रुपया, तो ओवरऑल 300 रुपया प्लस 900 रुपया करने पर वैल्यू आ जाएगा 1200 रुपया। तो सी जो है सवाल का सही उत्तर है। ओवरऑल कितना मिलेगा, 1200 रुपए का ब्याज मिलेगा। क्लियर है? क्यों ऐसा हो रहा है? क्योंकि 5 वर्षों के बाद हमने प्रिंसिपल को 3 टाइम्स कर दिया तो interest भी 3 टाइम्स होगा, अगले 5 वर्ष के लिए 300 का 3 टाइम्स यानी 900 रुपया। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। In how many time will sum of money become triple of itself in 12.5% per annum simple interest? कितने समय में धनराशि जो है 12.5% ब्याज की दर से अपना 3 गुना हो जाएगी? देखिए साढ़े बारह percentage, twelve point five percentage, twelve point five percentage का मतलब आप सब अच्छे से जानते हैं, ये होता है 1/8। तो प्रिंसिपल और अमाउंट की यदि मैं बात करूँ तो प्रिंसिपल हो जाएगा 8 और 3 गुना करने का मतलब इसका 3 गुना जो कि हो जाएगा 24। क्लियर? तो बताइए भाई interest कितना होगा, simple interest कितना होगा? simple interest यदि 8 हमारा प्रिंसिपल है, 8 हमारा प्रिंसिपल है और इसको 3 गुना करना था तो मैंने 3 गुना यहाँ पे किया। 3 गुना करने का मतलब यहाँ से हमने जो ब्याज दिया होगा वो 16 का दिया होगा, 16 का दिया होगा। 8 रुपए यदि प्रिंसिपल है तो simple interest एक साल पे जो हम दे रहे होंगे वो एक एक यूनिट का दे रहे होंगे, तो एक यूनिट में कितना टाइम मल्टीप्लाई करोगे कि 16 बन जाए interest. तो ईयर्स में हमारा जो टाइम होता है ईयर्स में, वो टाइम का वैल्यू हो जाएगा 16 वर्ष।
ठीक है, सोलह बटे एक, क्योंकि इन दोनों को मल्टीप्लाई करने पर इतना बन रहा है तो ये सोलह वर्ष हो जाएंगे। ठीक, ऐसा समझ लीजिए। या कोई बच्चा ऐसा भी बोल सकता है कि अगर हमें यहां पर ब्याज देना है तीन सौ, अगर तीन सौ तीन गुना होना चाहिए तो प्रिंसिपल यदि सौ परसेंटेज है, प्रिंसिपल यदि सौ परसेंटेज है तो अमाउंट कितना हो जाएगा तीन सौ परसेंटेज। मतलब हमने जो interest दिया होगा, एसआई दिया होगा, वो दो सौ परसेंटेज का दिया होगा, और पर प्रति वर्ष हम कितना दे रहे हैं, साढ़े बारह दे रहे हैं, तो टाइम कितना हो जाएगा दो सौ परसेंटेज, हर वर्ष साढ़े बारह देना है तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंटेज, इसका जब हम डिवाइड करेंगे दोनों को तो कहीं ना कहीं ऊपर आ जाएगा सिक्सटीन ईयर्स, यानी सोलह वर्ष में आपका जो है इतना ब्याज कलेक्ट होगा दो सौ परसेंटेज का। तो मूलधन अगर ब्याज दो सौ परसेंट का कलेक्ट हुआ तो अमाउंट जो है वो तीन सौ परसेंट का होगा, तीन सौ परसेंट होने का मतलब तीन गुना हो गया मूलधन। चलिए आगे बढ़ते हैं। What is the rate of simple interest at, at which the amount doubles itself in five years? तो साधारण ब्याज की वह दर ज्ञात करनी है कि कोई धनराशि पांच गुणे हो, पांच वर्षों में दुगनी हो जाए। अब आप खुद ही बताइए कि अमाउंट यदि अपनी पांच गुने हो जाए, यानी कि पांच वर्षों में दुगनी होती है, तो पांच वर्षों में आपने जो ब्याज दिया, पांच वर्षों में आपने जो ब्याज दिया वो कितना होगा, वो हो जाएगा सौ परसेंटेज का। अरे भाई दुगना हो रहा है, दुगना होने का मतलब प्रिंसिपल यदि सौ प्रतिशत है तो अमाउंट दो सौ प्रतिशत होगा इसका दुगना। मतलब हमने जो ब्याज दिया बीच में, simple interest दिया, वो तो हंड्रेड परसेंट का दिया, और ये हंड्रेड परसेंट कितने वर्षों में दिया, तो पांच वर्षों में दिया, तो एक वर्ष में जो ब्याज दोगे वो हो जाएगा बीस परसेंटेज, और ट्वेंटी परसेंटेज देने का मतलब क्या है, बी, यानी रेट ऑफ interest हमको निकालना था, जो कि हो जाएगा बीस परसेंटेज। क्लियर है? चलिए next question, sum of money at the end of three three by four years is six percent per annum, yields a total amount of two thousand nine hundred forty. What is the amount invested? तीन तीन सही तीन सही तीन बटा चार वर्ष में के अंत में छह प्रतिशत ब्याज की दर से कुल इतना रुपया प्राप्त होते हैं। साधारण ब्याज पर राशि जो प्राप्त होती है वो इतनी है, तो निवेश की गई राशि कितनी होगी? देखिए छह परसेंट, छह परसेंट, छह परसेंट के हिसाब से आप तीन सही तीन बटे चार वर्ष के लिए ब्याज दे रहे हैं, तो टोटल जो interest हम देंगे वो कितना होगा, वो जाएगा तीन तीन सही चार गुणे छह परसेंट, यही होगा। तीन तीन सही चार बटे तीन बटे चार का मतलब है बारह प्लस चार यानी कि पंद्रह बटे चार वर्ष, और छह परसेंटेज का मतलब क्या है, इसका अगर फ्रैक्शनल वैल्यू मैं निकालूं तो बट्टा में सौ आ जाएगा। अगर इसको सॉल्व करें तो यहां दो और यहां पे आपका वैल्यू आएगा तीन, मतलब ये हो गया पैंतालीस, फोर्टी फाइव बटे दो सौ। इसका मतलब क्या है कि अगर मैं प्रिंसिपल को दो सौ ले लूं तो हमने जो ब्याज दिया वो 45 का होगा और हमें जो पैसा मिला वो हो जाएगा 245 का, यही है इसका मतलब। और सवाल में दिया है कि अमाउंट जो मिला टोटल वो इतना मिला, तो अमाउंट इन्वेस्टेड कितना है, मतलब 245 का मान दिया हुआ है आपको रुपीस 2940 का, और आपको प्रिंसिपल निकालने को बोला जा रहा है और प्रिंसिपल कितना है तो 200 यूनिट है, तो आप बताइए कितना आ जाएगा, 2940 डिवाइडेड बाय 245 मल्टीप्लाइड बाय 200, यही होगा। बताइए भाई इसका उत्तर क्या आएगा। अगर मैं इसको एक बार काटूं, अगर मैं इसको एक बार काटूं तो 245 आएगा। 245 से काटने के बाद यहां जो वैल्यू बच रहा है वो बच रहा है 49 का, और 49 जो है यानी 490 इसका दुगना है तो ऊपर 12 आ जाएगा, और 12 इंटू दो करने पर 2400 रुपया आ रहा है, मतलब प्रिंसिपल अमाउंट जो है वो कहीं ना कहीं 2400 रुपया। बी जो सवाल का सही उत्तर होगा। क्लियर है? चलिए, साधारण ब्याज के सवाल आसान ही होते हैं और इसी अंदाज में आपको भी सॉल्व करने हैं सवाल को, ठीक है। कॉन्सेप्ट समझाया मैंने आपको, जिसमें मैंने बहुत धीरे से आपको समझाया कि कॉन्सेप्ट क्या है, और जैसे ही आप कॉन्सेप्ट समझ गए तो यही अप्रोच आपका होना चाहिए। मैंने देखा कि फ्रैक्शनल वैल्यू जो प्रिंसिपल का आ रहा है यानी 6% तो एक दिन का, एक बार का है, मतलब छह बटा दस सौ हो गया। पंद्रह बटे चार वर्ष में देखोगे तो पूरा फ्रैक्शनल वैल्यू जो interest का आ रहा है वो आ रहा है पैंतालीस बटे दो सौ, यानी कि अगर हमारा प्रिंसिपल 200 है तो 45 ब्याज होगा और आपने अमाउंट जो दिया होगा 245। अब पहचानना जरूरी है कि सवाल में ये जो दिया है ये आपका क्या है, ये आपका अमाउंट है, क्योंकि अमाउंट टू बोला, यील्ड से टोटल अमाउंट बोला, यानी कि simple interest पर एनम पर अगर इतना पूरा पैसे मिल रहा है तो ये कहीं ना कहीं अमाउंट दिया हुआ है, और अमाउंट हमारे हिसाब से 245 है, सवाल के हिसाब से मल्टीप्लाइड बाय 200 करके 2400 रुपया निकाल सकते हैं। Jatin took a certain loan from, from a bank at the rate of 13% per annum and gave it gave the same amount to Gabru at a loan of 15% per annum. If at the end of 15 years he made a profit of this much, what is the original amount? देखिए बहुत सिंपल सी बात है, जतिन ने 13% से ऋण लिया था और साधारण ब्याज से 15% से किसी को और दे दिया, और 15 वर्ष के अंत में उसे टोटल सौदे में इतने रुपए का फायदा हुआ, लाभ कमाया, तो बताइए क्या हुआ। तो एक वर्ष में इसे 13% देना है और एक वर्ष में ये 15% कमाएगा, मतलब एक वर्ष में इसका 2% का प्रॉफिट हुआ। देखिए भाई, अगर 13% इसका ऋण है और 15% इसको मिलना है तो इन दोनों का डिफरेंस कितना हुआ, 2% का हुआ, यानी हर साल इसको 2% का लाभ होगा मूलधन का। और 15 साल तक अगर ऐसा काम किया जाए तो टोटल 30% ब्याज होगा, 30% का इसको फायदा होगा, और 30% बराबर दिया हुआ है वन फोर seven zero, one four seven zero. तो सवाल में दिया है कि अमाउंट क्या था, तो अमाउंट कोई भी अमाउंट परसेंट के हिसाब से देखा जाए तो 100% होता है। तो 100% का मान निकालने को कहा गया है सवाल में। आप लोग देख सकते हैं कि यहां पर 30 में क्या मल्टीप्लाई किया गया, इसका 49 मल्टीप्लाई किया गया। 49 मल्टीप्लाई करने पर यह वैल्यू बन रहा है, तो इसमें भी 49 मल्टीप्लाई कर दो तो 4900 आ जाएगा रुपीस में। ठीक, तो सी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। आशा करता हूं ये आपको सवाल समझ में आया होगा। इस सवाल का इस तरीके का पैटर्न हमने पहले भी इस वीडियो में कवर करके रखा हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इस सवाल में दिया हुआ है a money, a sum of money doubles itself in 4 years, in how many years would it become 5 times of itself. कोई धनराशि जो है 3 वर्षों में अपनी दुगनी हो जाती है, 4 वर्षों में अपनी दुगनी हो जाती है, तो कितने वर्षों में स्वयं का 5 गुनी हो जाएगी, ये हमको निकालना है। तो देखिए शुरुआती तौर पे मैंने आपको एक फॉर्मूला लिखाया था कि अगर कोई धनराशि एन वन गुना हो रही है टी वन टाइम में, एन टू गुना हो रही है टी टू टाइम में, और साधारण ब्याज के ऊपर आधारित प्रश्न है, तो क्या करना है, N one minus one divided by N two minus one बराबर हो जाएगा T one by T two. ये हमको करना है यहां पर, ये मैंने आपको बताया केवल simple interest में ये फॉर्मूला यूज होगा। ठीक, अब यहां पर अगर ये फॉर्मूला यूज हो रहा है तो क्यों यूज हो रहा है वो मैं आपको कॉन्सेप्चुअली बताऊंगा। पहले इस फॉर्मूले से देख लेते हैं इसका उत्तर क्या है। ठीक है, तो सबसे पहली बात यहां पर एन वन का काम कौन कर रहा है, दुगना होता है, डबल हो रहा है, तो एन वन का मतलब है 2। कितने टाइम में, तो टी वन का वैल्यू है 4 साल में। अब पूछ रहा है 5 गुना होना, तो एन टू का काम कौन कर रहा है, तो 5, और साथ में टी टू का वैल्यू आपको पूछ रहा है, तो यहां क्वेश्चन मार्क में डाल देता हूं। समझ में आ गया सवाल। अब देखिए यहां एन वन की जगह मैं 2 डालूंगा तो टू माइनस एक एक हो जाएगा, यहां 5 है तो पांच माइनस एक चार हो जाएगा, टी वन का वैल्यू 4 है, 4 डाल देते हैं, और टी टू का वैल्यू यहां पे निकालना है, तो टी टू का वैल्यू कितना हो जाएगा, तो 16 हो जाएगा कि नहीं, 16 साल, 16 ईयर्स हो जाएगा। ठीक है, तो यहां से उत्तर जो है ये सी है। अब मैं यहां पे आपको इसका कॉन्सेप्ट भी बता देता हूं। अगर आपको फॉर्मूला पसंद नहीं है कि फॉर्मूला हम याद रखें, तो केवल और केवल कॉन्सेप्ट के जरिए ही आप सॉल्व करना चाहते हैं, जो कि बहुत बढ़िया तरीका भी है कि केवल कॉन्सेप्ट से भी आप सारी चीजें करें, लेकिन कभी-कभी फॉर्मूला भी तेज आंसर देता है। चलिए अब मैं आपको कॉन्सेप्ट के जरिए बताता हूं कि प्रिंसिपल और अमाउंट अगर है, प्रिंसिपल और अमाउंट अगर है, दुगना होने का मतलब हमने जो ब्याज दिया वो एक यूनिट का हमने simple interest दिया। एक यूनिट का simple interest देने के लिए लग रहा है यहां पर 4 साल। 4 साल में आपने इतना ब्याज दिया, कितने साल में, 4 साल में। अब यहां से बोल रहा है कि प्रिंसिपल अपना कितना गुना होना चाहिए, तो 5 गुना होना चाहिए। अगर यहां से अगर 5 गुने होगा, ये 5 टाइम्स होगा, तो यहां पर जो interest आप दोगे इसका मतलब 4 यूनिट का दोगे। अब आप ही खुद बताइए कि अगर एक यूनिट का interest दे रहे हो तो 4 साल रख रहा है, अब 4-4 यूनिट का interest दोगे तो रेट और प्रिंसिपल चेंज नहीं हो रहा है, प्रिंसिपल 1 है, रेट के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन नहीं है, यानी रेट जो है वो पहले दूसरे केस में सेम होगा। अब simple interest और टाइम जो होता है एक दूसरे के समानुपाती होती है, यानी कि अगर एक का चार बना, चार मल्टीप्लाई हो रहा है तो इस 4 में भी 4 मल्टीप्लाई करके 16 साल लगेंगे यहां पर। तो वही चीज हो रही है।
दो में एक कम किया यहां पर वन आया, ठीक है, वन आया, और फाइव में एक कम किया तो यहां पे चार आया। तो एक और चार जो है कहीं ना कहीं टाइम के अनुपाती होती है, तो कहीं ना कहीं यहां से जो फॉर्मूला निकला है वो भी इसी चीज से निकला है, इस चीज को आपको समझना होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो मैंने शुरुआती तौर पे आपको बताया था, इस फॉर्मूले को अच्छे से नोट करके रखिएगा और बड़े-बड़े अक्षरों में लिखना कि केवल और केवल simple interest के लिए ये फॉर्मूला यूज होता है। सिमिलर सवाल है यहां पर, a sum of money is doubled in two years at a fixed rate, in how much time the sum will become tripled. तो सिंपल सी बात, अगेन आपको फॉर्मूला जो यूज करना है वो यही फॉर्मूला है कि N one minus one divided by N two minus one is equal to T one by T two. तो दुगना हुआ मतलब एन वन का वैल्यू दो है तो टू माइनस एक लिखोगे तो ऊपर वन आएगा, और थ्री टाइम्स हुआ, ट्रिपल हुआ तो ट्रिपल का मतलब यहाँ थ्री माइनस टू है तो वन, वन है तो यहाँ पर टू हो जाएगा। और कितने साल में, तो आठ साल में, तो ऊपर आठ है नीचे टी टू आ जाएगा, मतलब टाइम टू जो है ये कहीं ना कहीं सिक्सटीन ईयर्स होगा, यानी फिर से सोलह वर्षों में ये हो रहा है, ठीक। तो दो बार यहाँ पर सेम क्वेश्चन का जो उत्तर है वो सोलह साल ही आ रहा है, बट आपको चौकन्ना रहना है। वैल्यूज क्या दिए हुए हैं कि अगर यहाँ पर डबल हो रहा है तो टू डाला हमने, ट्रिपल हो रहा है तो नीचे में थ्री डाला हमने, तो थ्री माइनस वन टू आ रहा है, यानी कि जस्ट एट का डबल हो जाएगा two, uh, sixteen years. Next question देखते हैं। Amar gives fifteen hundred to Vikas for three years and eight hundred to Chandra for four years at the rate of R percentage per annum. What is the percentage rate percentage per annum if the total simple interest is nine hundred twenty four. देखिए विकास, अमर ने विकास को इतना रुपया दिया तीन साल के लिए और साथ में, अ, आठ सौ रुपया दिया चंद्रा को, यानी कि, अ, यहां पर, अ, चार वर्षों के लिए ऐसा किया। तो आपको बताना है रेट का प्रतिशत क्या है कि अगर कुल ब्याज जो मिला वो कितना मिला, नाइन हंड्रेड ट्वेंटी फोर रुपया का मिला। तो यहां से समझिए अमर जो है, ये व्यक्ति जो है अमर, ये दो लोगों को ब्याज दे रहा है, एक है यहां से विकास को और दूसरा है भाई यहां से चंद्रा को। विकास को कितना दिया गया तो पंद्रह सौ रुपया दिया गया और rate of interest R percentage है, टाइम यहां पे कितना है तो तीन वर्षों के लिए दिया जा रहा है। इसकी बात करते हैं, चंद्रा की बात करते हैं तो यहां पे आठ सौ रुपया ब्याज दिया गया कितने वर्षों के लिए, तो चार वर्षों के लिए, और साथ में रेट ऑफ interest यहां पर भी आर परसेंट है, ये चेंज नहीं हो रहा है, दोनों तरफ rate of interest R percentage है। दोनों को मिलाकर यानी कि यहां से जो interest मिला विकास के जरिए प्लस यहां से जो interest मिला चंद्रा के जरिए, दोनों को जोड़ने पर नौ सौ चौबीस रुपये का ब्याज मिल रहा है ओवरऑल। क्लियर? अब यहां से यदि मैं इसका वैल्यू देखूं तो simple interest का फॉर्मूला ही लगाना पड़ेगा कि simple interest का जो वैल्यू होता है वो होता है पी आर टी बटा सौ। तो सिंपल सी बात है, पंद्रह सौ रुपए में आप बताइए आर परसेंट लगाओगे तो पंद्रह सौ आर परसेंटेज का मतलब आर बटा सौ मल्टीप्लाइड बाय तीन, तो ये दोनों जीरो इससे कट जाएंगे, यानी यहां से पैंतालीस आर का interest मिलेगा। सेम चीज यहां पे पूरा कैलकुलेट कभी मत करना, ये चीज आप मेंटली कैलकुलेट करिए कि दिमाग से अगर हम इस चीज का कैलकुलेशन कर सकते हैं कि परसेंटेज और ये जो सौ है ये दोनों कट जाएंगे तो कहीं ना कहीं पंद्रह इंटू तीन यानी पैंतालीस आर हमको interest मिलेगा यहां से विकास वाले एरिया से।
और चंद्रा वाले एरिया से बात करें तो 800 का आर परसेंट निकालोगे तो 8 आर आएगा, मतलब हर साल आपको 8 आर 8 आर इस तरीके से देना है, और 4 वर्ष है तो यहां से बत्तीस आर, थर्टी टू आर का हमारा interest आएगा। तो 45 आर प्लस बत्तीस आर को टोटल करने पर कहीं ना कहीं 77 आर आएगा और इसका वैल्यू 924 है। तो आपको आर का वैल्यू निकालना था, तो आर का वैल्यू क्या होगा, 924 डिवाइडेड बाय 77। बताइए कैलकुलेट करके फटाफट उत्तर क्या आएगा इसका। 7 से मैं काटूं तो ऊपर 13 आएगा और एक फॉरवर्ड हो रहा है तो यहां पर 12, यानी कि 132 टाइम्स कटेगा, 11 से ये 12 टाइम्स होता है, मतलब 12 आ रहा है रेट का परसेंटेज का वैल्यू, तो आर का करेक्ट उत्तर हो जाएगा 12%। क्लियर। तो यहां पे हो सकता है आप लोग को लग रहा होगा कि यहां पर थोड़ा सा कैलकुलेशन है, लेकिन भाई थोड़ा कैलकुलेशन तो बनाना ही पड़ेगा ना पेपर को यहां पर, लेकिन फिर भी बहुत ज्यादा कैलकुलेशन नहीं है। अगर आप इस चीज को मेंटली कैलकुलेट करें तो यहां पर अगर इसका वैल्यू 1500 है तो 1500 का आर परसेंट निकालने का मतलब 15 आर कर देना, और जब 3 वर्षों की बात हो रही है तो यहाँ 45 आर डायरेक्ट लिखना है आपको। ये चीज कुछ चीजें मैंने एक्सप्लेनेशन के लिए लिखा है, ये आपको एग्जाम में नहीं लिखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल है आपके स्क्रीन में, यहां दिया हुआ है चौदह हजार पांच सौ रुपए बिकम्स इक्कीस हजार चार सौ साठ रुपए simple interest in 6 years, what is the annual rate of interest. तो सिंपल सी बात है कि 6 वर्षों में अगर आपने इतना ब्याज यहां से प्रिंसिपल से इतना हो गया, मतलब 4500 रुपया जो है वो बढ़कर कितना बन रहा है, 21,460 रुपया। तो आप खुद ही बताएंगे यहां पर interest कितना आ गया और, और रेट ऑफ interest कितना होगा। इसको आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है, क्योंकि इस तरह के सवाल मैंने कई बार लिया हुआ है। उत्तर देंगे आप लोग इसका कि रेट ऑफ interest कितना आ रहा है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। 600 rupees amount to 720 in 4 years at simple interest. If the interest rate is increased by 5 percentage of itself, how much would be the amount given in that time period? तो देखिए 600 रुपए के साधारण ब्याज पर, यानी कि 600 रुपए के साधारण, छह सौ रुपया साधारण ब्याज पर 4 वर्षों में इतना, यानी 720 रुपया हो जाता है। तो 600 रुपया जो है ये मूलधन है और साधारण ब्याज से 4 वर्षों में इतना हो जाता है, यानी कि ये 600 रुपया मूलधन है, 720 रुपया कहीं ना कहीं आपका अमाउंट है, ठीक है। ये चीज आपको समझना होगा। और यदि ब्याज की दर को हम 5% से इसमें वृद्धि कर देते हैं ब्याज की दर में, तब इतने ही समय विधि में आपको बताना है कि कितनी राशि हो जाएगी। तो देखिए प्रिंसिपल अमाउंट, बीच में जो वैल्यू ऐड होता है ये होता है interest, इसको हमने कई बार देख लिया। अब प्रिंसिपल 600 रुपया था, अमाउंट 720 रुपया था, तो interest हमने जो दिया वो कितना हो गया? आपका जवाब होगा 120 रुपया का हमने interest दिया होगा 4 वर्षों में। अब जब आपने बोला कि यहां पर interest को हम 5% से बढ़ा रहे हैं, 5% से बढ़ाने का मतलब क्या होता है?
पांच परसेंटेज का फ्रैक्शनल वैल्यू आपको निकालना होगा, जो कि क्या होता है एक बटा बीस। तो जब किसी वैल्यू को आप पांच परसेंट से बढ़ा रहे हैं तो इसका मतलब आप उसको एक बटे बीस हिस्सा से बढ़ा रहे हैं, या प्रारंभिक मूल्य और अंतिम मूल्य का जो अनुपात हो जाता है वो बीस अनुपात इक्कीस, ऐसा भी आप लिख सकते हैं। तो बीस का वैल्यू इतना है जो कि छह गुना हो रहा है, तो इक्कीस का वैल्यू कितना हो जाएगा, एक सौ छब्बीस गुना होगा। मतलब कि यहाँ पे जो वैल्यू बढ़ेगा, अब interest जो हो जाएगा वो अगर पांच परसेंट से बढ़ाना है, मतलब कि एक सौ बीस नहीं, इसका पांच परसेंट जोड़ देना यानी छह जोड़ देना, इतने से वैल्यू बढ़ना चाहिए। तो अब आप बताइए कि यहां से अगर हम यहां पर पांच परसेंटेज से बढ़ा रहे हैं ब्याज को, तो छह सौ आपका पहले का मूलधन था, इसमें एक सौ छब्बीस रुपया जोड़ दोगे तो सात सौ छब्बीस जो है ये आपका अमाउंट आ जाएगा, यानी कि सी जो है सवाल का सही उत्तर होगा। ठीक, चलिए I hope ये सवाल भी आपको समझ में आया होगा कि यहां पर हम interest रेट को जब बढ़ा रहे हैं तो कहीं ना कहीं यहां पर जो वैल्यू पांच प्रतिशत से जो ब्याज मिला वो ब्याज का आपको पांच परसेंट बढ़ाना है, यानी कि एक बटा बीस हिस्सा बढ़ाओगे तो छह रुपया बढ़ेगा, यानी कि एक सौ छब्बीस रुपया आप दोगे तो यहां से वो सेवन ट्वेंटी सिक्स रुपीज हो जाएगा। अब यहां नेक्स्ट वैल्यू है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, a man invested one third of his capital at seven percent, one fourth at eight percent and the remainder at ten percentage. If his annual income is five sixty one then what is the capital? एक व्यक्ति ने अपने पूंजी का एक बटे तीन भाग को सात प्रतिशत, एक चौथाई भाग को आठ प्रतिशत और शेष को दस प्रतिशत से निवेश किया। यदि उसकी वार्षिक आय जो है वो फाइव सिक्सटी वन रुपया है तो पूंजी क्या है? देखिए मैंने आपको सीक्वेंस में सारी चीजें पढ़ाई है। इस तरह का सवाल मैंने पहले आपको वेटेड एवरेज में बताया था, एवरेज में, फिर मैंने प्रॉफिट लॉस में बताया, परसेंटेज में बताया। अब यहां पर simple interest की बारी है। आप बताइए जो रेट परसेंटेज लगता है वो आर परसेंटेज किस पे लगता है? वो प्रिंसिपल पे लगता है। और अलग-अलग क्वांटिटीज पे जब अलग-अलग एवरेज लगता है तो मैंने आपको बता के रखा है यहां पर वेटेड एवरेज लगेगा, और वेटेड एवरेज लगने का मतलब यहां पे डिविएशन से भी वैल्यू सॉल्व हो जाएंगी। तो अब देखिए यहां से कहानी ऐसी चल रही है कि एक तिहाई पार्ट का कुछ है, एक चौथाई भाग का कुछ है। तो मैं प्रिंसिपल को ले लूंगा बारह यूनिट। प्रिंसिपल को क्या कर लेंगे, बारह यूनिट ले लेंगे। इसका एक तिहाई भाग का मतलब क्या हुआ, चार यूनिट। चार यूनिट में जो interest है वो कितना है, सात परसेंटेज है। और एक चौथाई भाग का मतलब है इसका एक चौथाई करना, एक चौथाई करने का मतलब तीन यूनिट, और तीन यूनिट में कितना है तो आठ परसेंटेज। अब आप बताइए कि बारह में से चार यूनिट गया, एक तिहाई भाग, बारह में से तीन यूनिट गया, एक चौथाई भाग, तो बारह में से चार और तीन गया तो बचा कितना, चार प्लस तीन होता है सात, सात अगर गया बारह में से तो पांच यूनिट बचा। मतलब रिमेनिंग पांच यूनिट में अब जो interest लगेगा वो लगेगा दस परसेंटेज का, क्योंकि रिमाइंडर में आपने कहा है शेष में दस प्रतिशत की दर से इसको निवेश की जाती है, तो यहां पे दस प्रतिशत। तो मैं यहां पे आपसे ये पूछना चाहता हूं कि अलग-अलग वैल्यू को अलग-अलग क्यों interest लगा रहे हो, सीधा-सीधा एक interest बताओ जो कि सीधा-सीधा बारह में लगे, तो वो क्या होगा, वो इसका एवरेज हो जाएगा। तो एवरेज जब भी अलग-अलग क्वांटिटी पे अलग-अलग एवरेज लगता है तो वहां पे वेटेड एवरेज लगेगा। तो यहां से यदि मैं इसको सॉल्व करने की कोशिश करूं तो यहां से मैं मान लेता हूं कि आठ परसेंटेज इसका एवरेज है, मान लेते हैं कि आठ परसेंटेज इसका एवरेज है। तो अब क्या करना होगा, इसका डेविएशन लेना होगा। डेविएशन का मतलब यहां से माइनस वन कर देना। माइनस वन करोगे क्योंकि यहां पर सात था लेकिन चार वैल्यूज में माइनस है तो माइनस का चार हो जाएगा डिविएशन। इस वैल्यू को देखोगे तो प्लस का टू हो रहा है, लेकिन प्लस टू में पांच पांच वैल्यूज है तो टू इंटू फाइव करोगे तो प्लस का दस होगा। साथ ही साथ ये जो आठ परसेंटेज है, आठ परसेंटेज, आठ परसेंटेज का नेट डेविएशन जीरो, जीरो होता है, तो वहां पे कुछ भी आवश्यकता नहीं है इसकी। टोटल वैल्यू कितना है, चार प्लस तीन प्लस पांच करोगे, बारह यूनिट में ये घटना है तो बारह से इसको डिवाइड कर लेते हैं, मतलब ये कितना हो गया भाई, माइनस चार और प्लस दस, मतलब छह यूनिट का डिफरेंस। तो ओवरऑल जीरो पॉइंट फाइव परसेंटेज का डिफरेंस आ रहा है, मतलब eight point five percentage is the correct rate of interest. तो इतनी सारी चीजों में आपको ये समझ में आ गया कि रेट ऑफ interest जो है वो आपको एट पॉइंट फाइव परसेंटेज के हिसाब से देना था। अब eight point five percentage rate of interest है और साथ में बोला है कि एनुअल इनकम इतना है, मतलब ये एक साल का interest जो है वो रुपीज फाइव सिक्सटी वन होगा। तो क्योंकि, क्योंकि एक साल का जो रेट होता है, एक साल का परसेंटेज ही तो ये बताता है कि हमने सालाना कितना कमाया, और सालाना यहां दिया हुआ है ईयरली हम कमा रहे हैं इतना, तो यही आपका रेट हो जाएगा। तो यहां से हंड्रेड परसेंटेज का वैल्यू निकालना है, हंड्रेड परसेंटेज का वैल्यू हो जाएगा five sixty one divided by eight point five multiplied by hundred, ठीक। तो इस जीरो को हटाने के लिए एक बार जीरो यहाँ पे मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ऊपर नीचे दस से एटी फाइव आ गया। तो सत्रह से यदि मैं काटूं पांच आएगा, यहाँ पे सत्रह तिया होता है फिफ्टी वन, फिर फिफ्टी वन और आ रहा है तो थ्री टाइम्स जाएगा। पांच से एक जीरो को काटूं तो दो बन जाएगा, मतलब टू इंटू इतना करने पर सिक्सटी सिक्स और दो जीरो और लग जाएंगे। तो ये आपका हंड्रेड परसेंटेज का वैल्यू और हंड्रेड परसेंटेज का जो वैल्यू होता है वही आपका प्रिंसिपल होता है। यही हमें निकालना था कि अगर रेट ऑफ interest यानी इतना मिल रहा है तो हमने देखा एट पॉइंट फाइव परसेंटेज है जो कि इसके बराबर है, तो ओवरऑल हमारा सिक्स थाउजेंड सिक्स हंड्रेड रुपीज लगेगा interest. ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पचास हजार रुपए that a man has, he lends eight thousand at five point five percentage per annum simple interest, twenty four thousand at six percentage per annum simple interest. He lends the remaining money at a certain rate of interest so that he gets total annual interest of three thousand six hundred eighty. The rate of interest per annum at what remaining money is lent. तो यहां से थोड़ा सा समझिए, पचास हजार रुपए जिसमें से आठ हजार को पांच सही एक बटा दो यानी साढ़े पांच प्रतिशत के ब्याज से साधारण ब्याज पर दिया गया, चौबीस हजार को छह प्रतिशत प्रतिवर्ष साधारण ब्याज, और शेष में जो है निश्चित ब्याज पर उधार देता है, सच that यहां से तीन हजार छह सौ अस्सी रुपए का कुल वार्षिक ब्याज प्राप्त होता है। तो प्रति वर्ष किस दर पर शेष को उधार दिया गया? तो सबसे पहली बात आपको यह पता होना चाहिए शेष राशि कितनी है और शेष से एक वर्ष में कितना आ रहा है। तो शेष, क्योंकि ब्याज क्या कहता है, ब्याज की दर यही कहती है कि एक वर्ष में आपने मूलधन का जितना प्रतिशत कमाया वही आपका ब्याज है। तो आपको शेष वैल्यू पता होना चाहिए और शेष में कितना ब्याज मिल रहा है, ये दोनों चीजें आपको पता होनी चाहिए। तो देखिए यहां से पचास हजार रुपए है, टोटल पचास हजार रुपए को मैं तीन हिस्सों में बांट लेता हूं। पहला आपका आठ हजार रुपया, दूसरा आपका चौबीस हजार रुपया। दो हिस्सों में बांट दिया, आठ हजार और चौबीस हजार, क्योंकि दो हिस्से थे, एक आठ हजार वाला एक चौबीस हजार वाला, तो तीसरा हिस्सा ऑटोमेटिकली अट्ठारह हजार रुपया हो जाएगा, क्योंकि ओवरऑल तीनों का सम जो है वो पचास हजार होना चाहिए। अब आप बोल रहे हैं यहां से कि इसमें हम जो ब्याज कमा रहे हैं वो पांच दशमलव पांच प्रतिशत के हिसाब से कमा रहे हैं, इसमें हम जो ब्याज कमा रहे हैं वो छह प्रतिशत के हिसाब से कमा रहे हैं। तो ओवरऑल जो ब्याज मिल रहा है, ओवरऑल ब्याज हमको जो तीनों में मिलाकर मिल रहा है, यानी कि पूरे के पूरे पचास हजार में जो ब्याज मिल रहा है वो कितना है, थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड अस्सी रुपया। तो आप बताइए कि कितना ब्याज हमने कमाया। यहां से पांच दशमलव पांच प्रतिशत का मतलब, पहले तो आप बताइए दस प्रतिशत कितना है। दस प्रतिशत इसका आठ सौ रुपया होगा, आठ सौ रुपया, क्योंकि दस प्रतिशत का मतलब एक जीरो छुपा देना, तो पांच प्रतिशत आठ सौ का आधा होगा चार सौ, और पॉइंट फाइव मतलब चार सौ का और दस प्रतिशत और निकालना यानी कि चालीस, मतलब कहीं ना कहीं इस फाइव पॉइंट फाइव परसेंटेज का सीधा सिंपल आप लिख सकते हैं कि चार सौ चालीस रुपया यहां से मिल रहा होगा फाइव पॉइंट फाइव परसेंट। देखिए बहुत सारी मेंटल कैलकुलेशंस मैंने यहां पे की, मेंटली आप इस चीज को कैलकुलेट कर सकते हैं। दस प्रतिशत इसका दस परसेंट होता है, दस परसेंट होता है आठ सौ, तो मैं कह रहा हूं आठ सौ ये हो गया, फाइव परसेंटेज कितना हो जाएगा चार सौ, और जीरो पॉइंट फाइव परसेंटेज निकालना है तो इसका और कम हो जाएगा यानी चालीस। मैंने बस इन दोनों को जोड़ दिया, इन दोनों को जोड़ोगे तो फाइव पॉइंट फाइव परसेंट डायरेक्टली आ जाएगा चार सौ चालीस। क्लियर? तो यही चीज मैंने यहां पर मेंटली कैलकुलेट करके आपको बताया। अब छह परसेंट निकालना है तो परसेंटेज और दो जीरोस को हटा दीजिए, परसेंटेज और दो जीरोस को हटा देते तो छह गुना इतना होगा जो कि एक जीरो और वन फोर फोर के साथ आ जाएगा। इन दोनों को जोड़ने पर जो वैल्यू आएगा वो आएगा वन एट एट जीरो। ये हमारा जो ब्याज है ये पहले और दूसरे वाले हिस्से से मिला, और टोटल तीनों का मिलाने पर छत्तीस यानी कि thirty six eighty, three thousand six hundred eighty मिलता है। तो अगर इन दोनों का डिफरेंस मैं ले लूं, इन इसका और इस वैल्यू का डिफरेंस यदि मैं ले लूं तो जो वैल्यू होगा वो यहां से आना चाहिए। तो दोनों का डिफरेंस अट्ठारह सौ, अट्ठारह सौ रुपया हो जाएगा, और अट्ठारह सौ रुपये देखते साथ समझ में आ रहा है अट्ठारह हजार का दस परसेंटेज वैल्यू, दस परसेंटेज वैल्यू है, तो शेष वाले को हमको कितने में देना है, दस परसेंटेज में देना है, तभी जाके आपका काम बनेगा। यहां पर जो यहां पर जिस तरीके का इक्वेशन दिया हुआ है। क्लियर है ये सवाल? चलिए तो आगे बढ़ते हैं। A person invested some amount at twelve percent simple interest and ten percent at the rate of ten percent simple interest. मतलब कि बारह प्रतिशत ब्याज की दर से कुछ अमाउंट और दस प्रतिशत ब्याज की दर से कुछ दूसरा अमाउंट लगाया। ईयरली interest तो मिला वो एक सौ तीस मिला, but if he had interchange the amount he would have received four rupees more as interest. How much interest did he invest at twelve percentage per annum? तो देखिए अगर यहां पर ऐसा ना करके इसका उल्टा किया जाता तो एक सौ तीस, पहले तो इसमें एक सौ तीस मिल रहा है, लेकिन ये बोल रहा है कि अगर इसका उल्टा कर दोगे तो वैल्यू जो है वो चार रुपए ज्यादा अधिक कमाएगा।
तो 12% साधारण ब्याज वाले दर से जो अमाउंट था वो कितना था ये हमको निकालना है। देखिए प्रतिशत में मैंने आपको इस तरीके का सवाल करवाया था और वहां पे मैंने आपको एक ट्रिक भी बताया था, उसी ट्रिक के जरिए ये सवाल सॉल्व हो जाएगा। एक बार फिर से यहां पे हम रिपीट करते हैं, जितने लोगों को याद है बहुत अच्छी बात है, याद नहीं है तो यहां देखिए, यहां पर दो सम है। पहले वाले सम को मैं ए रुपया का मान लेता हूं, दूसरा वाला जो सम है उसको मैं बी रुपया का मान लेता हूं। तो कह रहा है कि ए का बारह परसेंटेज, ए का बारह परसेंटेज लिया हमने, साधारण ब्याज है इतना, और बी में हमने दस परसेंटेज लिया। तो जब दोनों को जब सम अप किया जाता है तो 130 रुपया का ब्याज मिलता है सालाना। तो सालाना जब मिल रहा है तो यहां पर 130 रुपया मिल रहा है। फिर कह रहा है कि अगर मैं इसको उल्टा कर दूं, उल्टा पुल्टा कर दूं, यानी कि यहां 10% यहां पे और 12% उठा के यहां पे, तो 12% यहां पे आ जाएगा बी में, बी का 12% लोगे और ए का 10% लोगे, ठीक। तो यहां पर 4 रुपया ज्यादा मिलेगा, प्लस 4 रुपया ज्यादा मतलब कितना, 134 रुपया। यही, यही है सवाल। अब हमें क्या निकालना है वो सोचिए पहले, how much did he invest for 12% simple interest. देखिए यहां से है, यहां से बट if लिखा हुआ है, बट लेकिन अगर कह रहा है मतलब एक्चुअली जो सही कंडीशन है वो पहले वाला है। अगर कह दिया मतलब ये एक कंडीशनल स्टेटमेंट है, ऐसा अगर होता तो क्या होता, मतलब 12% के ब्याज से जो दिया वो पहला वाला कंडीशन है, मतलब ये वाला कंडीशन। तो हमें जो सवाल में सॉल्व करना है वो है ए का मान बताना है हमें। क्लियर है यहाँ पर क्यों ए का नाम दाम यहाँ पे निकालना है, क्योंकि 12% से हमने जो दिया है वो ये वाला है, वो ये वाला नहीं। ये तो अगर होने के बाद ऐसा बोल रहा है कि ऐसा होता तो क्या होता, लेकिन सवाल में हमको ये ऐसा नहीं करना। पहले जो 12% में जो वैल्यू है वो हमें निकालना था, तो ए का मान निकालना होगा, ठीक है। तो अब इसका वैल्यू निकालें तो कैसे निकालें, देखिए इसके लिए मैंने आपको पहले भी बता के रखा है। जब भी लीनियर इक्वेशन इन दो वेरिएबल आ गया, दो वेरिएबल है, दो इक्वेशन, सामने यहां 12 है यहां 10 है, 12 प्लस 10 करने पर भी 22 आता है और 10 12 प्लस 10 करने पर भी 22 आता है, 10 प्लस 12 करने पर भी 22 आता है, तो दोनों में 22 22 आ रहा है। ऐसे कंडीशन में शिफ्टिंग अप्रोच लग जाता है। तो ये मल्टीपल क्वेश्चंस में ये अप्रोच लग जाता है, जैसे कि इस सवाल में परसेंटेज में भी होता है, ये टाइम स्पीड डिस्टेंस में भी ये होता है। करना क्या है, आपको वैल्यू किसका निकालना है, ए का निकालना है। तो मैं क्या करूंगा, बी वाले को जीरो करने की कोशिश करूंगा। यहां पर सवाल इस डायरेक्शन में दिया है, लेकिन मैं इसके उल्टे डायरेक्शन में जाऊंगा। कहने का मतलब यहां से जब मैं ऊपर की ओर जाऊं तो ये 2% कम हुआ, और यहां से मैं ऊपर की ओर जाऊं तो ये 2% बढ़ा। तो ये अगर एक वैल्यू 2% कम हो रहा है और दूसरा वैल्यू 2% बढ़ रहा है, तो आप लोग समझ सकते हैं कि 2% यहां से निकाल के यहां शिफ्ट किया जा रहा है, 2% यहां से निकाल के यहां शिफ्ट किया जा रहा है, ऐसा बोला जा सकता है। तो जैसे ही 2% एक जगह से निकालकर दूसरे जगह शिफ्ट किया गया, तो यहां पर उल्टी जगह पे आप जाओगे तो क्या हो रहा है, माइनस का 4 हो रहा है। ये प्लस का 4 तो नीचे आने में था, ऊपर जाने पर क्या हो रहा है, माइनस का 4 हो रहा है। मतलब जितने परसेंटेज मैं यहां से उठा के इधर शिफ्ट करूं उतने बार यहां माइनस, उसका दुगना माइनस होता है वैल्यू में।
तो यहां पर इस 10% को भी रखने की क्या आवश्यकता है? जब मुझे बी ए निकालने को कहा गया तो मैं इस 10% को भी हटा देता हूं यहां से। अब इस 10% को उठा के मैं यहां भेजूंगा तो वैल्यू जो आएगा वो आ जाएगा, इसका वैल्यू आ जाएगा 22 परसेंटेज। 22 परसेंटेज किसका? तो ए का, ठीक है, ए का। और ये हो जाएगा जीरो, मतलब इसका कोई रोल नहीं रहा। और साथ में जब मैंने 10 परसेंटेज शिफ्ट किया, जब 2% शिफ्ट किया तो, तो उसका डबल माइनस हो रहा था। अब 10% और शिफ्ट करोगे तो इसमें 10 का डबल यानी कि 20 माइनस होगा, 20, 10 का डबल, और इसमें 130 में 20 माइनस करके जो वैल्यू आया वो आया 110 का। कितना आया? 110 का आया। 22 का 5 गुना इतना है, एक परसेंटेज इतना हो गया, तो ए का वैल्यू कितना होगा? ए का वैल्यू डायरेक्टली आप लिख सकते हैं 110 डिवाइडेड बाय 22 परसेंट, परसेंट का मतलब गुणे 100, डिवाइड बटे 100, 22 से काटोगे तो 5 आ रहा है, यानी 500 रुपया जो है इतना रुपया ए ने ए के लिए वहां पे निवेश किया गया था, यानी ए का वैल्यू इतना है, यानी 12% वाले ब्याज की दर से आपने 500 यहां पर निवेश किया। क्लियर, समझ में आ गया ये चीज? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल दिया हुआ है, if the annual rate of simple interest increases from 12% to 12.5 percentage, a man's income yearly income increases by 1250, his principal is. Annual rate of simple interest 10% से बढ़कर इतना हो गया, तो मैंस ईयरली इनकम जो है वो इतने से बढ़ जाता है, तो बताना है कि ईयरली इनकम क्या है। सिंपल सी बात है भाई, बारह परसेंटेज, दस परसेंट पहले था, अब साढ़े बारह परसेंटेज हो गया, मतलब कितना बढ़ा, ढाई परसेंटेज बढ़ रहा है। और ढाई परसेंटेज बढ़ने पर जो एक्चुअल वैल्यू बढ़ रहा है वो 1250 बढ़ रहा है, तो 100 परसेंटेज का वैल्यू आपसे पूछ रहा है कितना है, तो आप खुद ही बताइए यहां से कितना मल्टीप्लाई हुआ, इसमें 500 मल्टीप्लाई हुआ, 500 मल्टीप्लाई करने पर यह वैल्यू आ रहा है, तो इसमें भी मैं 500 मल्टीप्लाई कर लेता हूं तो 50,000 आ जाएगा। ठीक, बी सवाल का सही उत्तर है, सिंपल सी बात है। चलिए आगे बढ़ते हैं। A man invested 5,000 at simple interest and 4,000 at 1% higher rate of interest. If in both the cases after 4 years, if the if interest in both the cases after 4 years is same, then the rate of interest for the former is. तो देखिए यहां पर सबसे सिंपल सी बात है, सिंपल लैंग्वेज में दिया है कि यहां पर जो है 5000 में जब पहले वाले में जो ब्याज मिला, यानी पहले वाले ब्याज, ब्याज की दर से 5000 रुपए में जितना ब्याज मिला, दूसरे वाले में 4000 डाला और 1% ज्यादा पर आपने ब्याज डाला, और 4 वर्षों में समान simple interest मिला। तो यहाँ रेशियो से भी आप इसको सॉल्व कर सकते हैं कि प्रिंसिपल अगर पांच अनुपात चार है तो रेट चार अनुपात पांच होगा। तो पहले वाले में, पहले वाले में चार परसेंटेज होना चाहिए, दूसरे वाले में 5% होना चाहिए। इस तरीके से आप डायरेक्टली इसको उत्तर दे सकते हैं। सॉल्व पूरा करना है तो मैं इस तरीके से बता देता हूं। simple interest जो होता है वो होता है पी आर टी बाय 100, और दोनों केस में सेम आ रहा है simple interest, मतलब पहले वाले में 5000 डालना है रेट डालना है, टाइम चार साल है दोनों में, उसको लिखो ना लिखो बात एक ही है। दूसरे वाले में चार हजार है, रेट जो है वो बढ़ गया कितने से, एक परसेंट से, तो आर प्लस वन। टाइम सेम है चार बटा सौ, लिखो ना लिखो बात एक ही है, ठीक है, चार बटा सौ है ये। अब इसको सॉल्व करेंगे तो इसका वैल्यू कितना सिंपल है बताइए, सौ और सौ कट जाएंगे, ये वाला चार और चार कट जाएगा, ये वाले तीन जीरोस और तीन जीरोस कट जाएंगे, मतलब पांच आर बराबर आर प्लस वन है, सिंपल सा बात है। और यहां से इसको जब सॉल्व करोगे तो फाइव आर बराबर कितना हो गया, फाइव आर बराबर फोर आर प्लस फोर हो गया, तो आर का वैल्यू कितना आ गया, चार आ गया। बट मैं इस चीज से और ज्यादा सिंपल तरीका ये कह रहा था कि अगर यहाँ पांच अनुपात चार है तो ये चार अनुपात पांच होगा रेट, और ये चार अनुपात पांच में डिफरेंस एक का है, यानी एक यूनिट बराबर एक यूनिट, तो ये चार यूनिट चार यूनिट होगा, ये पांच यूनिट होगा, तो रेट का वैल्यू चार परसेंटेज आ जाएगा डायरेक्टली, क्योंकि पहले वाले का निकालना था। इस तरीके से भी आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। A sum of money rupees 2600 is lent out in two parts such that the interest on one part at 50% 5 years is equal to the interest on another part at 9% at 6 years. The sum lent out at 10%. देखिए, a sum of छब्बीस सौ रुपए के हमने सम को दो भाग में इस तरह से वितरित किया कि पहले वाले में दस प्रतिशत में पांच साल में जितना ब्याज मिला बराबर है दूसरे वाले में नौ प्रतिशत में छह साल में कितना ब्याज मिल रहा है, दोनों के दोनों इक्वल है। तो sum lent out at ten percentage कितना होगा ये हमें निकालना है। तो मान लेते हैं कि ए प्लस बी दो अमाउंट है, ए और बी, ए प्लस बी जोड़ने पर छब्बीस सौ रुपया आ रहा है, छब्बीस सौ रुपया। अब यहां से आपको बताया गया कि पहले वाले में दस प्रतिशत पांच साल, दस प्रतिशत पांच साल, टेन परसेंटेज और फाइव ईयर्स, दूसरे वाले में क्या कहा नाइन परसेंटेज और सिक्स ईयर्स। तो दोनों में अगर देखा जाए कि ब्याज सेम है तो आप बताइए कि पहले वाले में दस प्रतिशत हर साल दे रहे हो तो पांच साल में आप पचास परसेंटेज ब्याज दोगे, मतलब ए का फिफ्टी परसेंटेज interest हो गया। बी में यदि नाइन परसेंटेज हर साल दे रहे हैं तो छह साल में फिफ्टी फोर परसेंटेज हो जाएगा, मतलब ए का जो फिफ्टी परसेंटेज है ये बराबर बी के फिफ्टी फोर परसेंटेज के बराबर है। बी के कितने के बराबर है, फिफ्टी फोर परसेंटेज के बराबर। तो यहां से आप रेशियो निकाल सकते हैं ए और बी का, ए और बी का रेशियो निकल जाएगा कि ए यहां से इसको काट लिया जाए, परसेंटेज से परसेंटेज कट जाएगा, ये बन जाएगा ट्वेंटी फाइव और ये बन जाएगा ट्वेंटी सेवन। तो ए डिवाइडेड बाय ट्वेंटी सेवन जो है ये बराबर है बी डिवाइडेड बाय ट्वेंटी फाइव। आपको किसका वैल्यू निकालना है, ए का वैल्यू निकालना है कि पहले वाले में हमने कितना दिया, क्योंकि आपसे यही पूछ रहा है सवाल में कि आपने दस परसेंटेज वाले में कितना दिया था, तो दस परसेंटेज वाले में ए है, तो ए का मान निकालना आसान ही है। ए का वैल्यू क्या होगा, जब ये दोनों 27 रेशियो 25 में, तो ए के हिस्से में 27 आएगा, आउट ऑफ 27 प्लस 25, इन दोनों को जोड़ना पड़ेगा, कितना हो गया दोनों को जोड़ने पर 52, ठीक, और मल्टीप्लाइड बाय यहां पर 2600, जो कि ये इसको 50 बार काटेगा, और यहाँ पर वैल्यू आ जाएगा 135 ना, क्योंकि यहाँ पर 35 और 20, ठीक है, 135 और एक जीरो आ जाएगा। तो यहाँ से सी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है कि हमने एक पर्सन ने 50% सम को 10% पर एनम के हिसाब से इन्वेस्ट किया था और 50% of the rest at, uh, 16% and the rest at 20%। What would have been his annual rate of interest calculated on the whole sum? तो एक व्यक्ति ने क्या किया, 50% प्रतिवर्ष के राशि को 10% की दर से निवेश किया और शेष का, अब शेष की बात कह रहा है तो इस चीज का थोड़ा ध्यान रखना है हमको कि इसके पहले जो सवाल देखा था उसमें शेष नहीं था, लेकिन यहाँ शेष बोल रहा है, रेस्ट कह रहा है, ठीक है। मतलब 50% का मतलब होता है आधा एक बार करना और आधा एक बार और कर देना, यानी कि एक चौथाई करना है टोटल इस केस में। तो प्रिंसिपल को पहले हमको लेना पड़ेगा 4 यूनिट, इसका आधा का मतलब होता है 2 यूनिट। अब शेष बचा 2 और इस 2 का आधा करने का मतलब इस 2 को आधा से गुणा करना मतलब 1 यूनिट, और इसके बाद जब 2 यूनिट और 1 यूनिट चले गए 4 में से, तो अब एक और यूनिट बचेगा, मतलब प्रिंसिपल को हम 3 हिस्सों में बांटेंगे, 2, 1 और 1। इसमें से पहले वाले हिस्से के बारे में बोला गया कि इसको 10% में दे रहे हैं, दूसरे वाले को हम दे रहे हैं 16% में। तो पहले वाले को हम दे रहे हैं 10% के ब्याज की दर से, दूसरे वाले को हम दे रहे हैं 20% के ब्याज की दर से, ठीक है। और बोल रहा है रेस्ट को, बचे हुए को, अच्छा ये दूसरे वाले को 16% के हिसाब से दे रहे हैं, 16% के हिसाब से, और जो शेष बचा हुआ है इसको दे रहे हैं 20% के हिसाब से। तो बताना है भाई कि ओवरऑल हमने कितने परसेंटेज के हिसाब से पूरे सम को दिया, क्योंकि यहाँ पर अब फिर से अलग-अलग वैल्यू पे अलग-अलग परसेंटेज लगता है, तो वहां पे वेटेड एवरेज रखना कंफर्म है। तो इसको सॉल्व जब करना होगा तो क्या आएगा, देखिए यहां से जो बीच का वैल्यू है ये आपका बन जाएगा 16% टोटल एवरेज मैं मान के चलता हूं। तो दो वैल्यू में माइनस का 4 हो रहा है, माइनस का 4 दो वैल्यू में, मतलब देखिए सॉरी 6 होगा, माइनस का 6 हो रहा है, माइनस सिक्स हो रहा है दो वैल्यूज में, तो सिक्स इंटू सिक्स यानी माइनस बारह। डिविएशन की यदि बात करूं तो दो वैल्यू में माइनस सिक्स हो रहा है, और क्योंकि दो वैल्यू में माइनस सिक्स हो रहा है तो माइनस बारह आएगा यहाँ पे, ठीक। और यहां पर देखोगे तो प्लस का 4 हो रहा है दो एक वैल्यू में, तो यहाँ पे प्लस का 4 भी आ जाएगा। और ओवरऑल सारी चीजें 4 यूनिट में बटनी है, क्योंकि ओवरऑल सिंपल हमारा जो वैल्यू है 2 प्लस एक प्लस एक यानी 4 है। तो यहाँ माइनस का 12 प्लस का 4, माइनस का 12 प्लस का 4 का मतलब होता है माइनस का 12 और प्लस का 4 का मतलब होता है माइनस का 8। और माइनस का 8 को यदि मैं 4 से बांट दूं तो यहां नीचे वाला वैल्यू इसको 2 बार काटेगा, माइनस टू, मतलब सिक्सटीन माइनस टू परसेंट। तो ओवरऑल जो है 14% का ओवरऑल interest लग रहा है पूरे के पूरे सम में।
क्लियर है बात, यहां तक समझ में आ गई? चलिए आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पे दिया हुआ है sum of money is lent out at simple interest amounts to this much after 4 years and to this much after a further period of 3 years. 4 वर्षों के बाद धनराशि इतना हो जाती है, इसके 3 वर्षों के बाद इतना बन जाती है, तो मूलधन क्या है ये हमें ज्ञात करना है। तो देखिए इस सवाल में आपको समझना ये है कि यहाँ पर जो वैल्यू दिए हुए हैं ये सबसे पहले आपके अमाउंट है, क्योंकि ये अमाउंट्स टू इतना हुआ यानी इतना बन गया। अगर कोई अमाउंट ऐसा कह रहा है कि ये इतना बन जाता है मतलब ये क्या है, तो ये अब अमाउंट है, इतनी धनराशि बन गई, बन जाती है मतलब ये क्या है, तो अमाउंट है। इसके बाद आपको समझना क्या है कि अगर ये अमाउंट आफ्टर 4 इयर्स है तो अमाउंट आफ्टर 4 इयर्स का मतलब होता है प्रिंसिपल प्लस 4 साल का एसआई, प्रिंसिपल प्लस 4 साल का एसआई कितना है 14880, और अमाउंट आफ्टर 7 इयर्स है क्योंकि फर्दर पीरियड ऑफ 3 इयर्स बोल रहा है, तो 3 साल और बाद यानी टोटल अमाउंट ये जो है इसके 3 वर्ष के बाद, इसके 3 वर्ष के बाद यानी पहले ही 4 साल निकल चुके हैं, तो अब 7 साल बाद होगा, तो 7 साल बाद प्रिंसिपल प्लस 7 साल का एसआई आएगा और इसका वैल्यू दिया है 17558.4, तो यहाँ पॉइंट जीरो मैं लगा लेता हूँ। कैलकुलेटिव सवाल है, लेकिन हमारे पास कुछ टेक्निक्स हैं जिसको हम यूज कर सकते हैं, जिसको मैंने बेसिक कैलकुलेशन tricks में लगा के आपको समझाया हुआ है, एक बार ट्राई करते हैं उससे बन रहा है कि नहीं। इन दोनों का डिफरेंस लोगे तो 3 साल का एसआई आएगा क्योंकि एसआई हर साल सेम होता है। 4 में से 0 गया तो बचेगा 4, और यहाँ से 8 में से 0 गया तो 8, 15 है यहाँ पर तो ये 4 बनेगा, 15 में से 8 गया तो 7, यहाँ पे 6 आएगा, 14 में से 8 गया तो 6, और यहाँ पर 16 में से इतना गया तो 2। तो ये है भाई 3 साल का एसआई, 3 साल का एसआई है। हमें चाहिए या तो 4 साल का एसआई प्रिंसिपल कैलकुलेट करने के लिए, या हमें चाहिए 7 साल का एसआई प्रिंसिपल कैलकुलेट। दोनों में से कोई भी एक वैल्यू निकालिए। जैसे मैं यहाँ 4 साल का एसआई निकाल के यहाँ वैल्यू डालूंगा तो कहीं ना कहीं उत्तर आ जाए। तो मैं यहाँ से इसका 4 साल का एसआई निकालने की कोशिश करता हूं। तो अगर 3 साल का एसआई इतना है तो 1 साल का एसआई इतना हो जाएगा बटा 3, और मुझे क्या चाहिए, मुझे चाहिए 4 साल का एसआई, तो इसमें मल्टीप्लाइड बाय 4 कर लेते हैं। ठीक, बताइए भाई इसका वैल्यू कितना आ रहा है। तो थोड़ा सा कैलकुलेटिव है सवाल, लेकिन घबराने की कोई बात नहीं है, हमारे पास ऐसा ट्रिक है जिससे आप फटाफट कैलकुलेशन कर सकते हैं। तो देखिए मैं पहले क्या करूंगा, इसको 3 से काट लेते हैं। अगर मैं इसे 3 से काट लूं तो वैल्यू आ जाएगा 3 से काटने पर यहां पर बन जाएगा 9। ठीक है, 9 के बाद आपका जो वैल्यू आएगा, सॉरी 8 बार जाएगा 24 से, 24 के बाद यहां पर 27 9 आ रहा है, 2 पॉइंट यहां पर 8 आ रहा है। ठीक, अब 4 से इसको मल्टीप्लाई करना है तो प्रिंसिपल प्लस 4 से मल्टीप्लाई करने पर 32 आएगा, 32, यहां पर दशमलव लगेगा तो ये 8 प्लस 3 करोगे 11, 36 प्लस 1 करोगे तो 7, 37, और यहां पर 32 प्लस 2 करोगे तो 35। इतना हमको जोड़ना है प्रिंसिपल में। यह है आपके 4 वर्षों का एसआई, और इतना जोड़ने पर 14880.0 आ रहा है। अब आप खुद ही बताइए, अगर यहाँ दशमलव 2 है, माइनस करना है इस वैल्यू को, यानी यहाँ दशमलव के आगे 8 आना चाहिए, 8 आना चाहिए, तो ये 06 वाला जो ऑप्शन है और ये जो 04 वाला ऑप्शन है ये एलिमिनेट हो गया। अब डिजिटल सम देख लेते हैं। यहां वाले का डिजिटल सम जो आ रहा है ये 2 आ रहा है, और यहां वाले का डिजिटल सम एक एक आठ आठ, दोनों नौ है, हट गए, इसका डिजिटल सम तीन आ रहा है। मतलब डेफिनेटली डिजिटल सम से आपका उत्तर आ ही जाएगा। इसका बस डिजिट चेक करिए कितना आ रहा है डिजिटल सम। तो डिजिटल सम वाले वीडियो में पहले बेसिक कैलकुलेशन ट्रिक में ये सारी बातें हो चुकी है, ठीक है। तो एक और आठ जो है नौ होगा, इसको हटा देते हैं। चार प्लस आठ बारह होता है, बारह का एक प्लस दो करोगे तो इसका डिजिटल सम जो है वो तीन आ रहा है राइट हैंड साइड वाले का। इसका डिजिटल सम कितना आ रहा है, अगर मैं यहां से नौ को हटा, दो को हटा दूं, सात को हटा दूं, ठीक, नौ बन गया, एक प्लस चार ये भी नौ बन गया, मतलब प्रिंसिपल जो है इसका डिजिटल सम तीन है, क्योंकि नौ का डिजिटल सम जीरो होता है, तो ऑप्शन ये डी वाला सही रहेगा, ठीक है। पूरा कैलकुलेशन करने की कोई जरूरत नहीं है, ये डी वाला जो है ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है? एक आखिरी सवाल देखते हैं इस वीडियो में। A person borrows a certain sum of money at the rate of 2.5 percentage per month. If he pays rupees this much after 6 months to clear his dues, then find the amount of interest paid by the person. तो ढाई प्रतिशत प्रति माह के हिसाब से दर से एक निश्चित राशि का उधार लिया और यही वह जो बकाया चुकाने के लिए जो है वो छह महीने के बाद इतना रुपया का भुगतान करता है, तो बताना है कि भुगतान की गए के लिए जो राशि दी गई थी वो कितनी है। अब आप खुद ही बताइए कि 2.5% के हिसाब से अगर आप ब्याज दे रहे हैं और आपने छह महीने के लिए दिया और ये प्रति माह दिया हुआ है, यानी कुल ब्याज आप इतना दोगे छह से मल्टीप्लाई करके, यानी पंद्रह परसेंटेज का हमको क्या देना है, interest देना है। मतलब सौ रुपया हमारा प्रिंसिपल है, पंद्रह रुपया हमने interest दिया, तो अमाउंट जो निकला वो एक सौ पंद्रह निकला, और इस अमाउंट का वैल्यू जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है one three one one zero. आपको क्या निकालना है, आपको निकालना है सौ का मान। तो सिंपल सी बात है, one three one one zero divided by एक सौ पंद्रह मल्टीप्लाइड बाय सौ जो है इसका उत्तर हो जाएगा। तो एक बार यदि मैं इसको काटूं तो एक सौ पंद्रह से एक बार कटेगा, ठीक है। इसके बाद सिक्सटीन आ रहा है तो सिक्सटीन फिर से एक बार कटेगा, ठीक है, सिक्सटीन, क्योंकि यहां पर वन सिक्सटी वन आएगा और एक सौ पंद्रह से काटने का मतलब चालीस बार जाएगा, फिर चालीस के बाद आपका वैल्यू जो आ रहा है वो पांच आ रहा है, यानी कि फोर्टी सिक्स आ रहा है, फोर सिक्सटी। तो फोर सिक्सटी का मतलब ये चार बार जाएगा, मतलब टोटल जो वैल्यू है एक सौ चौदह आया। अगर एक सौ चौदह जो है ये कहीं ना कहीं हमारा जो वैल्यू है एक यूनिट का वैल्यू है, हमें सौ नहीं निकालना था, इसको थोड़ा करेक्ट करेंगे, हमें यहाँ पर पंद्रह यूनिट का वैल्यू निकालना है। किसका यूनिट वैल्यू निकालना है, पंद्रह यूनिट का वैल्यू निकालना है, क्योंकि आपसे interest देने को पूछ रहा था, प्रिंसिपल निकालने को पूछता तो हम सौ मल्टीप्लाई करते, बट हमें क्या निकालना था, हमें निकालना था कि ब्याज कितनी दी गई, तो ब्याज तो पंद्रह यूनिट दी गई, तो पंद्रह यूनिट से बताइए वैल्यू आएगा पंद्रह सौ, और यहां से चौदह इंटू पंद्रह इंटू पंद्रह है, अच्छा चौदह इंटू पंद्रह, चौदह इंटू पंद्रह कितना होता है दो सौ दस होता है। दो सौ दस जोड़ने पर वन सेवन वन जीरो आएगा वैल्यू इसका टोटल interest. क्लियर है? तो इस तरीके से हमने इस सवाल के साथ अब मैं यहां पर इस वीडियो को रोकता हूं। आशा करता हूं आपको simple interest का कॉन्सेप्ट पूरी तरह से क्लियर हो गया होगा और इसी के जरिए मैं यहां पर इस वीडियो को रोकता हूं। आने वाले जो वीकेंड है वहां पे आपको मैं simple interest के और भी सवाल कराऊंगा जिसमें कि आप प्रैक्टिस शीट के जरिए आप खुद ही यहां पर सॉल्व कर पाएंगे इन सभी क्वेश्चंस को, जिसका आंसर की हम आपको नेक्स्ट वीक के वेडनेसडे को प्रोवाइड करते हैं। तो चलिए इस वीडियो को यहाँ पे रोकता हूं। Thank you so much. अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। Thank you so much. इस वीडियो में इतना ही।